तो भी उनके देने की आदत है वो कभी छुपते नहीं चंचल नारी के नैन छुपे नहीं और जो बिभिचारनियां इस्त्रियां होती है उसका भी सुभाव छुपता नहीं है तो आज सतीक अभी असलियत छुपा नहीं लक्षमन जी तो जान गए लश्मन दीक उमाकर तवेसा उनके हिर्दे में आस्षरी भी हुआ लेकिन राम जी ने देखा तो राम जी क्या कहते है हाथ जोड़ करके प्रणाम किया माता जी प्रणाम सतीको तब भी समझ में नहीं आया कि ये प्रणाम क्यों कर रहे हैं लगा कि होशकता है मजाक कर रहे होंगो लेकिन जब यह पूछा बेपिन अकेले फेर ही कही है तू आप इस जंगल में अकेले क्यों घूम रही हैं शिवजी कहा है तब जाकर के सतीको हो साया है भगवान इन्हों ने तुम मुझे पहचान लिया और भगवान की कभी परिक्षा नहीं लेनी चाहिए अपना वो रूप हटा लिया अंतरधान हो गए ठाकुन जी सती जाती हैं सिवजी के पास सिवजी ने पूछा गई समीप महेशत भासी पूछी कुशलात लीन परिक्षा कवन विधी कहूं सत्य शवबात अच्छा जब कोई आपसे यह पूछते हैं और या कहते हैं कि सच बोलिएगा इसका मतलब है कि आपको आपके उपर उनको भरोशा नहीं है विश्वास नहीं है इसलिए बार बार सामने से कहेंगे जूट मत बोलिएगा सच बोलिएगा शिवजी को पहले से ही पता है कि सती जूट ही बोलेगे गई समीप महेशत भासी पूछी कुशलात हाथ जोड करके पूछा कहा कैसी हो लीन परिक्षा कवन विधी कहूं सत्य शवबात हाथ जूर करके सिवजी ने पूछा कि लीन परिक्षा कवन विधी आपने रामजी की परिक्षा कैसे ली कहूं सत्य सवबात सती ने जूट बोला क्या कहा कच्छोन परिक्षा लीन गोसाई किन प्रणाम तुम्हार ही नाए किन प्रणाम तुम्हार ही नाए किन प्रणाम तुम्हार ही नाए कच्छोन परिक्षा लीन गोसाई किन प्रणाम तुम्हार ही नाए सती ने जूट बोला और कितना बरा जूट कि कचुन परिक्षा ली न गुसाई कीन प्रणाम तुमारे हिनाई मैंने राम जी की कोई परिक्षा नहीं ली और जैसा आपने प्रणाम किया था वैसा हमने भी प्रणाम किया शिवजी के मन में विचार आया यदि आपको वैसा ही प्रणाम करना था तो आप मेरे साथ ही प्रणाम कर लेती लेकिन आपने वैसा तो नहीं किया आप तो परिक्षा लेने गई थी देखिए कहावत है सच्चाई छुप नहीं सकती कभी भी सच्चाई छुपती नहीं है एक बार एक पिता और पुत्र एक बार एक पिता और एक पुत्र दोनों साथ में ट्रेन में बैठ करके यात्रा कर रहे थे टीटी साहव आए टीटी साहव ने कहा टीकट दिखाओ टीकट दिखाओ तो सबड़ी टीकट दिखाया लेकिन पिता के साथ जो छोटा बालक था उसको पता था कि मेरे पिता जी टीकट नहीं लिये मेरा क्योंकि देखने में छोटी लग रहे थे उमर के थे जैदा पिताजी ने सोचा कि इस बात का फाइदा लिया जाए और बेटा का टिकट नहीं लिया ये बात और किसी को पता नहीं था बेटा को पता था तो जैसे कुछ बेचने वाला आता था ट्रेन में कहता था कि पिता जी ये लूंगा पिता जी खरीद देते थे लेकिन लोगों ने आसपास में जो लोग बैठे थे उन्होंने जब देखा तो बड़ा आस्चरी लगा कि वही ऐसा क्या है कि बच्चा जब से बैठा है तब से देख रहा हूं कि जो कुछ भी बेचने के लिए कोई आता है खरीद करके खोग खाता है यदि पिता जी कहते हैं नहीं खरीद दूंगा तो बेटा कहता है कह दूंगा और जैसे बेटा कहता है कि कह दूंगा पिता जी खरीद करके दे देत एक बार लोगों को रहा नहीं गया तो लोगों ने पूछा कि भाईशा माप करना आपका बेटा है आप जाने लेकिन मेरे मन में एक कौटू हले आखिर ऐसा क्या है आपका कौन सा राज जानता है आपका बेटा जब आप कुछ नहीं देने के लिए कहते हैं तो आपका बेटा कहता है कहे दूँगा और आप खरीद देते है तो पिता जी ने कहा कि भाई शव ये देखने में कितना साल का लगता है बोले आठ साल का लेकिन ह है चौदा साल का और यह बात इसको पता है इसको पता है कि मैंने टीकट नहीं लिया इसका यह जानता है इस बात को इसलिए कहता है कि टीटी शाव आएंगे तो कह दूँगा अब मुझे डर लगता है कि कहीं पराइश क 1991 के प्राइश है कि ज्छोट को चाहें जितना भी चुपा लेजे लेकिन जूट चुपता नहीं है गई समीप महेश तब जब सिवजी ने सती से पूछा तो कहती है कि कचुन परिक्षाली न गुशाई कीन प्रणाम तुम्हारे नाई जैसा आपने प्रणाम किया था वैसा हमने भी प्रणाम किया तब संकर देखे उधरी ध्याना सती जोकीन चरित सब जाना भगवान सिवने नित्रबंद किया जैसे नित्रबंद किया तो देख लिया कि सती जोकीन चरित सब जाना सती ने जिस प्रकार से राम जी की परिक्षा ले थी सिव जी जान गए बड़ा दुख हुआ सती कीन सीता करवेशा सिव उरभयों विशाद विशेशा सिव जी के मन में बड़ा ठेस पहुँचा मन में बिचार करने लगे कि एही तन सती ही भेट मोहिनाही शिव संकल्पकीन हमनमाही इस सरीर से मैं अब सती से प्रेम नहीं करूँगा अब दुबारा भेट नहीं करूँगा क्यों? क्योंकि इन्होंने मेरी मा का रूपधारन कर लिया शिव जी सीता जी को अपनी मा मानते हैं और मा का रूपधारन पत्नी ने कर लिया इसलिए एही तन सती ही भेट मोहिनाही मैं इस सरीर से अब शती से भेट नहीं करूँगा शिव संकल्पकीन मनमाही सिव जी ने मन में शंकल्प कर लिया बार बार सती पूछती हैं कि माराज क्या हुआ क्या हुआ क्या हुआ कुछ भी बोलते नहीं और चलनी लगी कहां? कैलास प्रवत पर जाते समय में भी सती ने पूछा तो सिव जी ने कोई जबाब नहीं दिया सती के मन में ये बात आ गई कि शायद सिव जी सब कुछ जान गए है बरी दुखी हुई जब बार बार पूछती हैं तब बरनत पंथ विविद इतिहासा विश्वनात पहुँचे कैलाशा अनेक प्रकार की इतिहास की कथा कहते हुए भगवान सिव कैलाश परवत पर पहुँचे और अपने प्रण को अपनी प्रतिज्ञा को याद करके शमाधी लगा करके बैठ गए सती भी पास्चात आपकी अगनी में जलने लगी और भगवान का नाम जबने लगी आईए हम भी भगवान का नाम जब है जे जे राधारमन हरी बोल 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 जै जै राधारमन हरी वो जै जै राधारमन हरी वो हरी वोल हरी वोल हरी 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 बोल हरी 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 बोल जे राधारमन हरी बोल जे राधारमन हरी बोल जे राधारमन हरी बोल हरी बोल हरी बोल हरी बोल जे राधारमन हरी बोल जे राधारमन हरी बोल जे राधारमन हरी बोल भागवान का नाम जपनेशे सांती मिलती है भागवान के नाम में यह गुन है कि उनका नाम लेडेशे सांती मिलती है सतीक पास्चाताप की अगनी में जल रही थी तजी समाधि संभो अभिनाशी बीते संबत सहज सतासी सतासी हजार वर्ष के बाद सिवजी की समाधि तूटी सतासी हजार वर्ष के बाद सिवजी के समक्ष जाती है सती ने प्रणाम किया सनमुक शंकर आसन दिन ना सिवजी ने समुक आसन दिया बैठिए जबकि पत्नी का स्थान कहा होता है पती के बाएं भाग में पती के बाएं भाग में पत्नी का स्थान होता है लेकिन सिब जी ने सनमुक शंकर आसन दिन न सम्मुक आसन दिया क्यों कि मन में पहले ही संकल्प कर लिये थे इस शरीर से अब मैं सती को पत्नी के रुपमे स्विकार नहीं करूँगा सनमुख संकर आशन दिंध झा और फिर से कथा कहने लगे क्योंकि कथा से ठाक, कथा का उल्टा ठाक होता कथा से ठाकान मिटती है कथा सुनते सुनते यद्य शरीर ठक जाए इसका अर्थ है, इसका मतलब है कि हमने कथा को ठीक से नहीं सुना कथा से तो ठकान मिटती है, ठकान होती नहीं जैसे सम्मुखासंदिया इसी समय तुलसी बावा कहते है हरिद्वार छित्र में जो सती का नई हर है दक्ष प्रजापती ने एक यग किया कनखल हरिद्वार में सब को नियोता दिया लेकिन सिवजी को नियोता नहीं दिया समाज में एक बहुत बड़ी बात होती है क्या? यदि किसी को ये पता चल जाए कि ससूर और जमाई में बात चीत नहीं होती है तो लोग चुटकी खूब लेते है इधर भी उधर भी मिधिला में एक बड़ा सुन्दर कहावत है घर फोटे गमार लोटे घर फोटे तो गमार लोटे कभी भी अपने घर की बात किसी और को नहीं बताना चाहिए यदि लोगों को पता चल जाएगा कि आपके घर में प्रेम नहीं है तो लोग खूब चुटकी लेते हैं जब देवताओं को यह पता चला कि सिवजी में और उनके ससुर में दक्ष प्रजापती में बातचीत नहीं होती है लराई जगरा चल रहा है तो देवता लोग बिमान को उस कहलास परवत के उपर से ही लेके जाते हैं दिखाने के लिए कि देखो देखो आपके ससुर यग करड़ है और आपको नियोता नहीं थी हमको नियोता दिया सिवजी तो समझ गए इस बात को लेकिन सती समझ नहीं पाई सती कथा में बैठे थी लेकिन जैसे विमान के जाने की आवाज सुनाई दी कान में तो उपर पुछा कि यह सारी विवान कहां जा रहें देवतालों कहां जा रहें एक वार यदि कोई ट्रेन लेट हो जाए तो समय ट्रीन नहीं पहुंचती है अपने गंतव्यस्थान पर उसी प्रकार एक वार सती ने गल्ती कर दी थी कि कथा को ठीक से नहीं सुना और कथा कहने वाले के उपर संदेह किया परिनाम ये हुआ कि ना कथा का लाभ विला पती ने भी त्याग कर दिया भगवान की परिक्षा लेने चली गई और अभी जो कथा में बैठी है तो मन लग ही नहीं रहाए कथा क्यों कि सुरू में ठीक से कथा को नहीं सुना मन चला गया वहाँ क्योंकि ये मन तो बरा चंचल है मन बरा ही चंचल जैसे विमान की आवाज सुनाई दी तो मन चला गया उपर कथा से सिवजी ने बार बार शमजाया लेकिन सती को समझ में नहीं आई तब दो चार गणों को साथ कर दिये और सती जाती हैं पिता के घर शास्त्र का आदेश है कि माता पिता के घर गुरू के आस्त्रम में मित्र के यहां बिना बुलाए भी जा सकते हैं लेकिन यदि कोई बिरोध मांगता है तो वहाँ नहीं जाने में ही भलाई है किसी ने उनका सम्मान नहीं किया एक मा ने हिर्दे से लगा लिया क्योंकि आखिर मा तो मा होती है मा का हिर्दे बरा निर्मल होता है बच्चों के लिए मा के हिर्दे में हर्ष में बात सल्ली रहता है बच्चा चाहे कुछ भी करे लेकिन मा अपने हिर्दे से बच्चे को मांती रहती है सादर भल ही मिली एक माता भगनी मिली बहुत मुश्काता बहन जो थी मुश्कुराने लगी बिना न्योता किया गई लेकिन मा ने हिर्दे से लगा लिया और कहा कि बेटी पिता जी थोरे क्रोधी है एक बार सिवजी से उनका अनबन हो गया था उसी द्वेश के कारण सिवजी को न्योता नहीं दिया इस बात को हिर्दे में मत रखना सती को भी अब बुरा लगा सती सीधे जाती है कहां यग्यमंडप कत होन देख संभ कर भागा कहीं भी भगवान सिवजी के भाग को नहीं देखा तो बरा क्रोधा है और अब सती भी मन में विचार करती है हरी हर निन्दा सो नहीं जोकाना हरी हर निन्दा सुन नहीं जोकाना होई पाप भोगात समाना हरी हर निंदा सुन ही जोकाना हो हुई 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 ह जो काना ओई पाप गोगात शमाना काटिता सो जीव जो बसाई स्रबन मोधिनत चलिये पराई जहां भगवान की निंदा हो रही हो भगवान शिव की निंदा हो रही हो किसी संद की निंदा हो रही हो तो यदि बस चले तो निंदा करने वाला का जी काट लेना चाहिए और यदि बस नहीं चले तो कान मूंद करके वहाँ से बिदा हो जाना चाहिए हरी हर निंदा सुनई जुकाना वोई पाप गोगात समाना काट येतासो जीव जो बसाई यदि बस चले तो जी काट लेना चाहिए और यदि बस नहीं चले तो स्रवनमूदिनत चलिये पराई कान मूंद करके वहाँ से जाने में ही भलाई है पर शती ने मन में विचार किया कि मैं तो दक्षकी पुत्री हूँ और मेरे पिता ने मेरे पती का अपमान किया है इसलिए मैं ये सरीर को ही नष्ट कर दूँगी दक्ष सुक्ष कर संभब यहादे ही दक्ष से ही मेरा ये सरीर है इसलिए मैं सरीर को ही नष्ट कर दूँगी और भगवान शिव को ध्यान करके योगाग्वी में जल करके भश्म हो गई जब रुद्र गणों को ये पता चला तो यग्य को तहस नहस कर दी नारद जी ने जाकर के सारा समाचार भगवान शिव को सुनाया बीर भद्र को भेज करके पूरा यग्य को नश्ट कर दिया गया लेकिन जब सती ने देह का परित्याग किया उस समय भगवान से एक ही प्रार्थना की क्या प्रार्थना करती है जनम जनम शिवपद अनुरागा जनम जनम में मैं जहां भी जनम लूँ मुझे भगवान से भी ही पती की रुप में प्राप्तो हो मैं उनकी ही अरधांगनी बनो उनके चरणों में ही मेरा प्रेम हो यही बरदान मांगी तुलसी बाबा ने लिखा तेही कारण हीम गिरी ग्रेह जाई जनमी पार बती तन पाये तेही कारण हीम गिरी ग्रेह जाई जनमी पार बती तन पाये तेही कारण हीम गिरी ग्रेह जाई जनमी पार बती तन पाये तेही कारण हीम गिरी ग्रेह जाई इसी कारण से सती चुकी भगवान से प्रार्थना के थे कि मैं जहां भी जन्मलूं मुझे भगवान से प्रार्वती के रूप में हिमाले के घर में पुत्री बन करके उत्पन्न हुई उनका जन्म हुआ सती कौन है तो भवाने शंकरोबंदे स्रद्धा विश्वास रोपिनव स्रद्धा में और विश्वास में अंतर होता है भवानी जो है स्रद्धा की स्वरूपा है और भगवान सिव क्या है बिश्वास के श्वरूप है स्रद्धा हमारी जुरती है स्रद्धा तूट जाती है जैसे किसी का आच्टरन मुझे बहुत अच्छा लगा किसी का ब्यभार मुझे बहुत अच्छा लगा किसी का सुभाव अच्छा लगा तो उससे हमारी स्रद्धा हो जाती है, उस पर हमारी स्रद्धा हो जाती है, लेकिन जैसे कुछ बुरा लग गया तो स्रद्धा टूट जाती है, ठीक उसी प्रकार स्रद्धा सुरूपा सतीने देह का परित्याग किया और पुनह, पारवती की रूप में हिमाले की पुत्री ब सुप्ता है को जब श्रद्धा कि देरे धीरे धीरे देरे बढ़ने लगती है की पारवती के रूप में हिमाले की बेटी बनकर के आई है और स्थ्रद्धा जैसे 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 बढ़ने लगी तो संत नारद का आगमन हुआ नारद जी के चरणों में हिमाले ने प्रणाम किया मैंना ने प्रणाम किया और अपनी बेटी पारवती को भी कहा कि प्रणाम करो मैं इस व्यास पीट से निवेदन करना चाहूंगा कि आप भी अपने बच्चों को सिक्षित करिये सिक्षा देजिये क्या अपने से बरों को प्रणाम करना चाहिए बरों को प्रणाम करने से लाभ क्या मिलता है अभिबादन से लस्या नित्यम्र दोप शेविना चत्वारितस्यवर धन्ते आयुर विद्या यशोबलम अपने से बरों को प्रणाम करने से आयुर बरता है विद्या वरती है यस बरता है और बल बरता है आयुर विद्या यशोबलम लेकिन आजकल ये परंपरा नस्ट होती जा रही है बच्चे प्रणाम करना भूल गए है अपने बच्चों को प्रणाम करना सिखाईए प्रणाम करने से आशिरवाद मिलता है आशिरवाद में देखिए चार अक्षरे है आशिरवाद चार अक्षरे है तो किसी को जब हम प्रणाम करते हैं तो बदले में हमें चार आशिरवाद मिलता है क्या क्या आयो रविद्या यसो बलम आयो विद्या यस और बलम ये चार चीज मिलते हैं पारवती ने भी संतनारद बाबा को प्रणाम किया नारद जी ने हाथ देखा सभी माता पिता को अपनी बेटी के जन्म से डर नहीं लगता बस एक ही चिंता रहती है कि कैसा घर होगा कैसा बर होगा इस बात से तु सभी माता पिता थोड़ी चिंतित रहते ही हैं माता जी वहीं से देखा हाँ कोई नी ठीक है आप वहाँ दे दीजिए पंडी जी शरा देखा नारद जी कहते हैं कि आपके बेटी के भाग में सभी शदगुन है सभी सदगुन है सब लच्छन संपन कुमारी होई हैं संतत पियही पियारी सदा अचल एही कर अही बाता एही तेजस पई हैं ही पितुमाता सदा अचल एही कर अही बाता इनका जो सोभाग्य होगा वो सदा अमर होगा लेकिन एक आध अबगुन भी है अबगुन क्या है अगोन अमान मातु पीतु हीना अगोन अमान मातु पीतु हीना अगोन अमान मातु पीतु हीना उदासिन सब संसय चिना अगोन अमान मातु पीतु हीना अबुने अमान मादुपी तुहीना फुदा सिन सब संसय चीला आ संसय चीला आ संसय चीला आ संसय चीला अगुन अमान मादुपी तुहीना नारद जी ने क्या कहा यदि आज का जियोतिसी ऐसा किशी के बेटी के बारे में कहता तो जियोतिसी को पैसा बाद में मिलता मार पहले पर कौन माता पिता चाहते हैं कि हमारे बेटी के भाग में ऐसा दुलहा हो नारद जी कहते हैं अगुन अमानमा तो पितो हीना इनके जो पती होंगे वो कैसे होंगे तो अगुन जिसमें कोई गुन नहीं होगा लेकिन दूसरा भाव यह भी है कि जो सत्व गुन रजो गुन और तमो गुन से परे होंगे सत्व रज और तम से जो परे होंगे अर्थात निरगुन कौन तो भगवान सिव अमान अमान माने जिसको कोई मान सम्मान नहीं होगा माता पिता तो यह अर्थ लेते हैं कि इसका कोई मान सम्मान नहीं होगा कौत हासमाज में प्रतिश्ठा नहीं होगी लेकिन पार्वतिजी अलग अर्थ लेती हैं कि जो मान संसे परे होंगे और मान संसे सप्रे कौन होते हैं संद संद जो होते हैं मान संद मान से परे होते है उनको मान संद मान से कोई लेना देना नहीं होता वो इन चीजों से परे होते है तो स्रोता तो कई होते हैं सब को भाव अलग-अलग लगता है जब नारद जी पारवती मैया के हाथ को देख करके उनकी भाग दे रेखा के बारे में बताते हैं तो उनके माँ और पिता जी अलग अर्थ लेते हैं पर पारवती जी अलग अर्थ लेती है पारवती जी क्या आर्थ लेती है कि अगुन माने जिसमें कोई गुन नहीं होगा ये अर्थ कौन लेते हैं पारवती की मा जो है मैना मैया वो अर्थ लेती है लेकिन पारवती जी क्या आर्थ लेती है कि जो सत्तोगुन, रजोगुन और तमोगुन से परे होंगे अरथाद भगवान सीव अमान माने जिसको मान सम्मान से कोई लेना देना नहीं होगा ऐसे कौन तो भगवान सीव पर उनकी मा क्या आर्थ लेती है जिनके समाज में कोई प्रतिष्ठा नहीं होगी कोई मान सम्मान नहीं होगा मा तो पितो हीना जिनके माता पिता का कोई ठिकाना नहीं उसको हम क्या कहते है लावारिस कहते है जिसके माबाप का ठिकाना नहीं उसको लावारिस कहते है लेकिन पारवती जी क्या आर्थ लेती है जिनकी मातापिता नहीं अर्थाथ जो सब की मातापिता है भवानी शंकरूबंदी काली दासजी ने अर गुवंसम में बरा शुंदर भाव कहा है कि वागर्था विवसम्प्रिक्ट वागर्था प्रतिपत्ते जगताह पितरोबंदे पारवती परमेश्वरों जगताह पितरोबंदे संसार के माता पिता कौन है तो भगवान शिवर्मया पारवती ही संसार के माता पिता जब नारद जी ने कहा कि मा तु पितु हीना तो सती अर्थ लेती हैं कि जो सबके माता पिता है पर उनकी माता पिता ने अलग अर्थ लिया उदासीन सबसंसय चीना जो हर शमें उदासीन रहेंगे उदासीन कुन रहते हैं जो एकांत बास जैदा करते हैं एकांत में जो भगवत प्रेमी होते हैं भजन करते रहते हैं सिंसार से उनको जैदा लेना देना नहीं होता उनको केवल अपने राम से अपने कृष्ण से अपने भगवान से मितलब होता है उदासीन सब संसेचीना जोगी जटिल अकाम मन नगन अमंगल बेश असस्वामे एकामिलाही परिहस्त अशिरेख नारद जी कहते हैं जोगी जटिल अकाम मन ध्यान से सुनिएगा आपके बेटी के भाग में कैसा दुलहा है जोगी जटिल अकाम मन जो जोगी होंगे यदि आपको कोई कहे कि आपके बेटी के भाग में जोगी दुलहा है तो आप करेंगे जोगी फकीर से कौन डिवाह करना चाचाचा हर कोई चाता है कि मेरा दुलहा जो हो एंडलसम हो, सुन्दर हो, देखने में स्टाइलिस्ट हो आजकल के जमाने का हो पुराने जमाने का पुराने खयाल का ना हो लेकिन नारद जी ने तो कहा कि जोगी जटिल अकाम नगन अमंग अलबेश असस्वामी एही कामिला ही परिहस्त अशिरेख आपके बेटी की भाग में जो दुलहा है कैसा है तो जोगी है जटिल है जटाधारन करने वाला आजकल पतानी कौन-कौन से स्टाइल चले है अब देखिएगा कहीं लोगों को आगे से बाल को लाल कर लेते हैं पीछे से काले कहीं लाल कहीं उजला कहीं पीला यह सब आजकल के युग का प्रभाव है इतना सुन्दर केश को इतना बेकार बना लेते हैं यह चारों साइड से कटा लिए कटोरी कट कि जैसे मुरगा सब क्या मुरगा सब को आपने देखा होगा उसके सिर पर इतना बाल चुड़की जैसा ऐसा लटका रहता है अब यह फैरोस को तो भगवान का देन है लेकिन भगवान ने यदि पूरा सिर में बाल दिया है तो कोई कारण होगा ना भगवान ने जो भी बनाया है उसकी सुंदरता के लिए बनाया है लेकिन हम लोग क्या करते हैं यहां से पूरा केस मुरवा करके यहां थोरा रख लिए मतलब अलग-अलग इस्टा आई अब हमको तो नाम भी पता नहीं कि उस कट का क्या नाम है लेकिन चलिए कोई बात नहीं जैसा बहे बयार वैसा पीठ ओरी आजकल यही फैसन चल रहा है तो ठीक हैं कई लोगों को देखिएगा सुंदर जिन्स को फार करके यहां खुटनी के सामने फार देते क्योंकि आजकल का स्टाइल ही यह युग का प्रभाव है इसमें किसे का कोई दोस नहीं है भागवत की कथा में जब भक्ती महरानी के पास स्री नारत बाबा जाते हैं दुख का कारण पूचते हैं तो नारत जी ने कहा कि अयम तो युग धर्मो ही बढ़तते कश्य दूशनम जब भगवती भक्ती महरानी ने यह कहा कि मैं ये स्थान छोड़ करके विदेश चली जाओंगी तो नारत जी ने कहा कि मां आजकल सब तो विदेश ही भागर आयकम सकम आप तो देश में रहिए इदम स्थानन पर्तिर्ज्या विदेश में तेमया हर एक विक्ती दूसरे का अनुकरण करता है आजकल अपनी संस्कृति अपनी शब्यता अपना संस्कार अपनी मरियादा को भूल करके दूसरे को देख करके उसकी संस्कृति को हम अपनाते हैं जबकी अपनी संस्कृति को पहचानना अपनी संस्कृति को बचाना ही सबका परमधर्म जो जहां का हम मिथिला के हैं तो मिथिला क के संस्कृति मिधिला का संस्कार हम में होना चाहिए आप यदि नेपाल के हैं तो आप में नेपाल का संस्कार नेपाल के संस्कृति होनी चाहिए और यदि ऐसा नहीं है तो आप कहीं न कहीं अपने राष्ट्र के साथ अपनी समाज के साथ दोखा करते हैं हम मानब हैं तो मानब वाला संसकार होना चाहिए अस्तु जोगी जटिल अकाम मन नगन अमंगल बेश अस स्वामी एही कामिल ही परिहस्त अशिरेख इनके हाथ में क्या है? इनका पती कैसा होगा तो जोगी जटिल अकाम मन किसी के मन में किसी प्रकार का काम नहीं होगा मैना मैया कुछ और भाव लेती हैं कि अकाम माने जिन से बंसी ही नहीं चलेगा भईया लेकिन पारवती के आर्थ लेती है कि जिसके मन में किसी प्रकार की कामना ना हो कामना ही जीव को दुख देता मन में विचार आया कि इतना सुन्दर घर है एक गारी हो जाती तो अच्छा रहता अब जब तक गारी नहीं होगी तब तक मन में दुख होता रहेगा, गारी हो गई, मन में विचार आया कि घर में एसी लग जाता, तो अच्छा रहता, क्योंकि गारी में बैठ करके जाते तो एसी चला करके जाते, घर में आएंगे एसी नहीं लगा रहेगा, तो आनंद नहीं आएगा, अब जब तक एसी नह आते हैं आजकल लोग दौर रहे हैं सब भाग रहे हैं किसी से पूछिए बाजार में कोई जा रहा है पूछिए कहां जा रहे हैं भी या बोलेंगे काम से जा रहे हैं कोई बाजार में मिलें सरक्पे मिलें कहीं भी मिलें पूछिए कहां जा रहे हैं क्यूं आये हैं तो काम से आए तो काम से जा रहे हैं कि यह बात वह स्वयम कहते हैं तो उतना बुरा नहीं लगता है कि लेकिन जब कोई और केहदे कि काम से चलागे मतलब किसे काम का नहीं रहा है लिए कोई महात्मा आपके यहां आए तो महात्मा से पूछे कैसे आना हुआ तो बोलेंगे मेरे राम जी की एक्षा क्या खाना है क्या प्रशाद पाईएगा तो बोलें मेरे राम जी की जो एक्षा होगी वही पाऊंगा कब तक रहना है तो जब तक राम जी की एक्षा होगी कब जाना है वो राम में मिल जाते हैं और जो काम काम कहते हैं वो किसी काम के नहीं रहते हैं काम से चले जाते है एक संत का बरा सुंदर भाव है राम का नाम लेकर जो मर जाएगा वो अमर नाम दुनिया में कर जाएगा राम का नाम लेकर जो मर जाएगा वो अमर नाम दुनिया में कर जाएगा वो अमर नाम दुनिया में कर जाएगा वो अमर नाम दुनिया में कर जाएगा राम का नाम लेकर जो मर जाएगा अरामता नामने अर जाएगा ये न पूछो की मरकर किधर जाएंगे वो जी धर भेज देंगे उधर जाएंगे वो जी धर भेज देंगे उधर जाएंगे राम का नाम लेकर जो मर जाएगा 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 जे हो राम का नाम लेकर जाएगा बात मानो न मानो खुसी आपकी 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 बात मानो न मानो खुसी आपकी आपकी हम साफिर हैं अपने घर जाएगे हम मुसाफिर है अपने घर जाएगे राम का नाम लेकर जो मर जाएगा राम का नाम लेकर जो मर जाएगा वो अमर नाम दुनिया में कर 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 जाएगा राम का नाम दुनिया में कर जाएगा राम का नाम लेकर जो मर जाएगा जो मर जाएगा जो मर जाएगा जो मर जाएगा बोलिये भक्त वचल भगवान की किसी प्रकार की जैकारा में कंजूसी नहीं होनी चाहिए तो इस संसार में दो प्रकार के लोग होते हैं एक राम के प्रेमी और एक काम के प्रेमी जो राम के प्रेमी होते हैं वो राम में चले जाते हैं और जो काम के प्रेमी होते हैं वो काम से चले जाते हैं काम के नहीं रहते हैं अच्छा संसार में आये हैं तो काम तो करना प्रेगा बिना काम के रहे नहीं सकते हैं फिर बीच का रास्ता निकाली है लोगों की दुविधा यह है कि वो राम को छोर नहीं सकते और ना काम को छोड़ सकते हैं राम के बिना उनको अच्छा नहीं लगता और काम किये बगएर रहने ही शक्ते अब दोनों को साथ में ले करके चलना है तो कैसे चलना होगा कर से करम करों विधे नाना मन राखा ओजह पारनी धाना हाथ से करम करते रहे लेकिन मन कुभगवान के च्रनारविंद में रखी तो काम भी नहीं चूटेगा और नाम में मन भी लग जाएगा कर से करम करों विधे नाना मन राखा ओजह पारनी धाना अच्छे जब आप रास्ता पर चलते हैं तो ट्रेफिक रूल्स का बरा द्यान डखना पड़ता है दाय चलना है बाय चलना है आगे चलना है पीचे सब चारोव तरफ देखे चलना पड़ता है अब इधर से गारी आ रहे है तो भी परिशानी उदर से आ रहे है तो भी परिशानी आप साइकल से चलिएगा तो भी बचके चलना होगा मोटर साइकल से चलिएगा तो भी बचके चलना होगा कार से चलिएगा तो भी ध्यान रखना होगा और तो छोरो भईया पैदल चलिएगा तो भी ध्यान रखना होगा कि कहीं कोई गारी आ करके धक्का न मार दे तो सबसे बरियाँ उपाई क्या है कि आराम से 10 रुपे का टिकट लीजिए और बस में जाकर के बैठ जाए ना आपको आगे देखना है ना पीछे देखना है ना आगे देखना है ना इधर उधर कहीं भी देखना ही नहीं है क्या करना है केवल टिकट लेकर के बस में बैठ जाना है अब उस ड्राइवर की जिम्मेदारी है कि आपको आपके स्थान पर कैसे पहुंचाएगा ठीक उसी प्रकार इस अध्यात्म के मार्ग पर भी चलने में बरीकठी नाई है छोटे छोटे चीजों को ध्यान में रखना पड़ता है इसे लिए स्त्रद्धा का टिकट ले करके विश्वास की गारी में बैठ जाईए और आपको पार लगाएंगे कौन तो सद्ध गुरू निर्दे हमाद्यम सुलभं सुद्रलभं प्लभं सुकलपं गुड़ुकरन धार स्त्रीमत भागवत महा पुराण में भगमान श्रीश को देव कहते हैं कि द्रदे हमाद्यम सुलभं सुद्रलभं पलभं सुकलपं गुड़ुकरन धार मयान को लेन नभस्व तेरी तंपुमान भवाब धीम नतरेच आत्महा आपको कुछ नहीं करना है केवल सरद्धा का का सर्ध्धा की टिकट मिलती कहा है बताये तो कौन-कौन स्रध्धा का टेकट लेना चाहते हात हुथा करके बताये कि समझ में नहीं आई कि स्रध्धा का टिकट किसको किसको चाहिए कि전 कि कर दो क्या कि स्रद्धा का टिकट चाहिए तो सपसंग के काउंटर पर आना होता है यदि स्रद्धा चाहिए स्रद्धा कब होगी जब किसी को जानेंगे तब तो ये कैसे पता चलता है कि राम कैसे है कृष्ण कैसे है तो जब सपसंग में आते हैं तभी पता चलता है तो सपसंग के काउंटर पर सरद्धा की टिकट मिलती है सरद्धा का टिकट ले करके विश्वास की गारी में बैठ जाईए तो आपको पार लगा देगा कौन सद गुरू लेकिन दुविधा तो यहां भी है आज कर लोग सच्चे गुरू की तलास में लोग कहते हैं सच्चा गुरू खोजो अब भई जब इतना ग्यान हो ही जाएगा कि सच्चे कौन है और जूटे कौन है इसका मतलब है कि हम बहुत बड़े ग्यानी है सच्चा जूटा का ग्यानी यदि हो जाए तो इसका मतलब है कि हम बहुत बड़े ग्यानी है किशे संत ने कहा कि नहीं सच्चे गुरु की तलास मत करिए स्त्रद्धा यदि सच्ची होगी तो गुरु बीना बुलाए आ जाएंगे एक राजा की बेटी थी राज महल में पली बरही लेकिन सत्संग के क्रिपासे संत की क्रिपासे वो बच्पन से ही भगवान का भजन खूब करती थी एक दिन एक चोर आया और चोर ने देखा कि ये तुमरे शाथ भुई है खिर किसे जांक करके देखा किस को राज कुमारी को कहा कि अच्छा है साधू का वेश बना लिया तिलक लगाली शुंदर वस्त्रधारन कर लिया आगी बाना बदलने में कितनाट समय लगता है एक्टर के दस-पंद्रा वेश मिदा वेश बना लिया साधू का था चोर गया उस राज कुमारी के पास राज कुमारी ने जैसे देखा कि वेश बूशा से महात्मा आये है चरणों में प्रणाम नहीं किया और कहा कि बाबा पानी पीजी उस चलिया गुरू ने चलिया महात्मा ने क्या कहा कि नहीं नहीं हम अवैश्नब के हाथ का जल नहीं लेते हैं जो वैश्नब नहीं है जिसके गले में तुलसी की माला नहीं है जो तिलक नहीं लगाता है हम उसके हाथ का पानी भी नहीं पीते हम तो गुरु की तलास ही कर रहे हैं आप यहीं मुझे दिख्षा दे दीजे मैं आपको ही गुरु बना लूँगी चोर ने देखा कि अब तो यह मेरे बस में है भोले हम यहां मंत्र नहीं देंगे यदि तुमको मंत्र लेना हो तो चलो मेरे साथ जंगल में कि राज कुमारी का हिरदे जो था बरा सच्चा गुरु के प्रति सच्ची निष्ठा थी उसके साथ चली गई जब जंगल में गई तो उस गुरु ने क्या किया उसका सारा धन ले लिया और धन ले करके विचार किया कि यह इसको ऐसे खुला छोर दूंगा तो यह जाकर कि रा एक पेर में बांध दिया और कहा कि जब तक मैं स्वयम ना आओ तब तक कोई आ जाए यह बंधन खोलने मत देना राज कुमारी ने कहा कि ठीक है बावा जब तक आप स्वयम आ करके मेरे बंधन नहीं खोलोगे तब तक मैं ऐसे बंधी रहूंगी और चोर सारा धन ले करके चला गए प्राता काल हुआ जब राजा ने देखा कि राज कुमारी अपनी कश्वे नहीं है तो रत परशवार होकर के बेटी को खोजने के लिए गए खोजते खोजते एक जंगल में देखा कि मेरी बेटी तो पेर से बंधी हुई है गया बंधन खोलने के लिए बेटी ने हाथ जोड के प्रणाम किया कि आप पिता जी है आप मेरी पुझे है मैं आपको प्रणाम करती हूँ लेकिन गुरु जी ने बांधा है इसको अरे बाबरी हो गई है क्या गुरू का काम बांधना नहीं है गुरू तो बंधन से मुक्त करते हैं यह कैसा गुरू जो बंधन में डाल दे बेटी तुम्हें किसी चलिया ने शाधू का बेश धारन करके तुम्हें ठग लिया है राजकुमारी ने कहा कि जो हो मेरे गुरु के बारे मैं ऐसे मत बोली है राजा समझा करके ठग गए उसने बंधन नहीं खुलवाया राजा चले गए अपने कक्षा नारद जी आए नारद जी ने देखा कि वहीं ये बेचारी हिरदे से दुबरी साथ दुई है भगवान के चरणों में इसका बराप प्रेम है लेकिन चोर ने साधू का बेश धारन करके इसको बंधन में डाल दिया नारद जी को देख करके राजकुमारी ने प्रणाम किया देवर्शी नारद के चरणों में प्रणाम गए बेटी मैं ये बंधन खोल देता हूँ बोले नहीं नहीं बाबा माप करना ये बंधन किसी आउर का बंधा हुआ नहीं है मेरे गुरु जी ने मुझे बांधा है बोले बेटी ये गुरु नहीं एक चोर था जो तुम्हें तुम्हारे देह में जो सोना चांदी के आभूशन थे उसको देख करके उसके मन में विक्रती आ गई और उसने तुम्हारा धन लेने के लिए ये चल किया है अरे गुरु का काम बांधना नहीं गुरु का काम तो खोलना होता है यदि कोई बंधन में परा है तो गुरु ज्यान की द्वारा सनमार्ग पर लाता है सिस्च को ये कैसा गुरु जो बंधन में डालती बोले बावा ठीक है आप देवरशी नारद है मैं आपके चरणों में प्रणाम करती हूँ लेकिन मेरी गुरु के बारे मैं ऐसे ना बोली और नारद जी से भी बंधन नहीं खुलवाई नारद जी ने जा करके नारइन से कहा के देखिए आपका भजन करने वाली एक साथ भी एक राजकुमारी को एक चोर ने गुरु बना क करके उसका सब कुछ छीन लिया और बंधन में डाल दिया है भगवान ने विचार किया कि चलो हम भी थोड़ा चल करके देखें भगवान बैकुंठ धाम से आ गए नीचे उस राजकुमारी को कहा कि बेटी मैं खोल दीता हूं भगवान को भी राजकुमारी ने मना कर दिया कि नहीं नहीं मैं आपसे बंधन नहीं खुलवाओंगी क्योंकि ये गुरुजी का बंधा हुआ है यदि कोई सामान ने वेक्ती बंधा होता तो मैं खुलवा लेती लेकिन गुरुजी का आग्या है कि मैं जब तक ना आऊं तब तक ये बंधन किसी को खोलने मत देना भगबान ने कहा कि जाओ देखना वह चोर कहीं गया नहीं होगा इधर उधर भटक रहा होगा फिर बाना बदल करके किसी को ठगने के चक्र में होगा जिसका काम ही है थगना ऊ darling मन जा एगा कभी साधु बन जाएगा कभी कुछ बन जाएगा वह कहीं गया नहीं होगा नारद जी गए धोंडते धोंडते देखा कि फिर एक जगह साधू का बेश बना करके लोगों को ठगने के लिए तयार था हाथ पकरा बोले चलो भगवान बुला रहे हैं चोर ने कहा कि मैंने जीवन में ऐसा कौन सा धर्म किया है जिसके लिए भगवान मुझे बुलाएं मैंने तो केबल पाप ही किया है लोगों को धोखा दिया है ठगा है बोले आज भगवान तुम्हें दंड देंगे अरे एक उस राजकुमारी को तुमने बंदन में डाल दिया है जोर आए थर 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 बेचारा काम पर हाथा कि पता नी भगवान आज मारेंगे की जिलाएंगे हाथ जोर के वगवान के चरणों में प्रणाम क्या बोले कम इसकम एक घर तो छोड़ देते डायन भी एक घर छोड़ करके नजर टोना लगाती है किसी और को अरे तुम तो उससे भी आगे निकल गए कमसे कम इस साथ भी के साथ तो ऐसा नहीं करना चाहिए था जल्दी खोलो गुरू ने खोला बंधन और फिर वो बंधन से मुक्तु ही अपने घर गए इसका आर्थ क्या है इसका क्या ये मतलब है कि गुरू ऐसा ही होता है नहीं श्रदधा यदि सची होती है तो भगवान भी आ जाते हैं भले गुरू का कुछ शिस्य ऐसे होते हैं जो अपने कारण गुरू का भी उद्धार करते हैं और यही कथा में तो आपने सुना गुरू चोर था लेकिन सिस्ष के मन में गुरू के बचन के प्रति यदी निष्ठा थी तो भगवान भी दर्शना करके दिए विशले संत कहते हैं सच्चे गुरू की तलास मत करो स्रध्धा यदी सच्ची होगी तो गुरू तो स्वयम मिल जाएंगे स्रध्धा सच्ची होनी चाहिए लेकिन हम लोग यही मार खा जाते हैं हम लोग सच्चे गुरू की तलास करते हैं सच्चे गुरू की तलास मत करिये स्रध्धा यदी सच्ची होगी तो गुरु भगवान सुयम बन करके आ जाएंगे, इसलिए स्रद्धा सच्ची होनी चाहिए. तो सत्संह में ही एक निवेदन करना चाहूंगा यदि गुरु कामी हो यदि गुरु लोभी हो यदि गुरु क्रोधी हो तो गुरु में अबगुन नहीं देखना चाहे गुरू में माता पिता में महापुरुष में संत में अबगुन भूल से भी नहीं देखना चाहिए यदि गुरू के अंदर काम दिखे तो समझेगा कि ये कृष्ण के रूप में है यदि गुरू मर्यादित हों तो समझेगा राम के रूप में है यदि गुरु में लोब होगा तो समझेगा कि बामन के रूप में है और यदि गुरु में क्रोध होगा तो समझेगा कि परुषराम दरबासा के रूप में है लेकिन जिस भी रूप में हैं गुरू गुरू ही होते हैं गुरू में अबगुन भूल से भी नहीं देखना चाहिए ऐसे तो किसी का अबगुन नहीं देखना चाहिए लेकिन खासकर संत में महापुरुष में गुरु में सद्गुरु में कभी भी अबगुन नहीं देखना चाहिए और संत के संग करणे से यही जीवन में उद्धार होता है स्तुरी कभीर धाशी ने बरिशुंदर बात कहिए संतन के शंग लागरे तेरी अच्छी बनेगे संतन के शंग लागरे तेरी अच्छी बनेगे संतन के संग लागरे तेरी अच्छी बनेगे तेरी अच्छी बनेगी तन के जंग लाग है तेरी अच्छी बनेगी तेरी अच्छी बनेगी किसकी किसकी आज तक बनी है रुबजे की बन गई प्रहलाद जी की बन गई रुबजे की बन गई प्रहलाद हो की बन गई तेरो पर भाग रे तेरो पर भाग रे तेरी अच्छी बनेगी संतन के जंग लाग रे तेरी अच्छी बनेगी संतन के शंग लाग रे तेरी अच्छी बनेगी संतन के शंग लाग रे तेरी अच्छी बनेगी जै हो देरी अच्छी बनेगी संतन के शंग लाग बनेगी कागा से तो है हंस करेंगे कागा से तो है हंस करेंगे इसका अर्थ क्या है कागा से तो है हंस करेंगे बस तो तहा हम आप सभी भगवान के ही संतान हैं लेकिन इश माया के कीचर में पर करके के हम अपनी चाल भूल गए माया की कालिमा लग गई तो हम अपने आपको कवा मानने लगे और हम दुखी हो गए सद गुरु क्या करते हैं सत संग की गंगा में नहा करके जो देह में जो आत्मा में जो शरीर में मैल लगा हुआ है उसको धो देते हैं तब पता चलता है कि हम तो हंस हैं यसी लिए कभीर बाबा कहते हैं कागा से तो है हंस करेंगे कागा से तो है हंस करेंगे मिट जाए और के दागरे मेरी अच्छी बनेगे संतन के शंग लाग ने तेरी अच्छी बनेगी संतन के संगर ना बनेगी तेरी अच्छी बनेगी भी राद है सुत्वित नारी भवन परिवारा सुत्वित नारी भवन परिवारा त्याग शके तो अब त्याग रे त्याग शके तो अब त्याग रे संतन के शंग लाग ने तेरी अच्छी बनेगी संतन के शंग लाग ने तेरी अच्छी बनेगी संतन के शंग तो अच्छी बनेगी संतन के शंग अच्छी बनेगी कहत कभीरे सुनो भाई साधो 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 सब को ऐसा क्यों कहते हैं कहत कवीर सुनो भी साधो साधू का ही नाम क्यों न Rigione तो कविर दाषजी ने सुंदर जवाब दिया 未来 जू साधू होगा वही मेरी बात मानेगा जो साधू होगा रहे नहीं वह तो मेरी बात भला क्यों मानें इसलिए कवीर दास जी अस्पस्ट कहते हैं कहत कवीर सुनो भाई साधो अनुराग रे तेरी अच्छी बनेगे संतन के शंग लागरे तेरी अच्छी बनेगे बोल संत भगवान की जैश ऐसे नारद बाबा का सुभाग मन हुआ कहां हिमाले के घर में जोगी जटिल अकाम मन नगन अमंगल वेश अस स्वामी एही कहां मिल ही परिहस्त अशिरेख तुल सिवाबा ने कहा जे जे बर के दोश बखाने जे जे बर के दोश बखाने ते सब सिवा पही में अनुमाने ते सब सिवा पही में अनुमाने जे जे बर के दोश बखाने ते सब सिवा पही में अनुमाने ते सब सिवा पही में अनुमाने नारद बाबा ने कहा के जे जे बर के दोश बखाने जे जे बर के दोश बखाने ते सब सिवा पही में अनुमाने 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 नारदवावा ने कहा के जे जे पर के दोश बखाने ते सब शिव पहिमने अनुमाने ए मैना मया मैने दुलहा के जो जो दोस गिनाये हैं मुझे लगता है कि वो सारे दोस भगवान शिव में लेकिन जो विवाह संकर्षन होई दोसों गुण सम कह सब कोई यदी भगवान सिब के साथ पारवती का विवाह होता है तो दोसों गुण सम कह सब कोई दोस को भी लोग गुण ही कहेंगे कैसे दोस तो दोस होता है और गुण तो गुण होता है लेकिन यदि पारवती का विवाह भगवान शिव के साथ हो जाता है तो दोशों गुनसम कह सब कोई दोस भी गुन बन जाएंगे इसको ऐसे समझे किसी नाला के पानी से कोई पूजा नहीं करता नाला के पानी में कोई इसनान नहीं करता लेकिन वही नाला का पानी यदि गंगा जी में जाके मिल जाता है तो लोग जानते हैं देखते हैं उनकी आखों के सामने नाला का पानी गंगा जी में मिलता है लेकिन फिर भी डुबकी लगाते हैं जब तक उस नाला के पानी का संबंध गंगा के पानी के साथ नहीं था तब तक वो सुद्ध था स्नान के योगी नहीं था पाने योगी नहीं था पीने योगी नहीं था लेकिन जैसे नाला का पानी गंगा से जाके मिल गया तो दो शौगुन सम कह सब कोई उस पानी में भी गंगा का पानी के प्रभाव से पावनत तो आ गया नारद जी ने कहा दोशों गुन सम कहा सब कोई और ऐसे भी मैया समरत कहो नहीं दोश गोसाई रभी पावक शुरसरी की नाई इसका अर्थ लोग यह लगते हैं कि समरत कहो नहीं दोश को साई रभी पावक शुरसरी की नाई जो सामरत वान लोग होते हैं उनको दोश नहीं लगता बोले कौन कौन से तो रभी पावक शुरसरी की नाई रभी माने सुरिय पावक माने अगनी सुर्शरी माने आपका यह सुन्सरी नहीं सुर्शरी माने देवनदी गंगा मुझे पता चला कि इस नदी का भी नाम पहले सुर्शरी ही था लेकिन कालांतर में चल करके सुन्सरी हो गया लेकिन वस्तुता सुर्शरी का अर्थ होता है देवनदी गंगा सुर्शरी सुर माने देवता और सरी माने नदी अर्थात देवनदी देवनादी मने गंगा रविपावक शुर्शरी की नाई जो अही सेज जो अही सेज सयन हरी करही बुद कचुतिन करदोशन धरही भानु क्रिशानु सर्वर्श खाई तिन कह मंद कहत को नाई आग में लोग सुन्दर भोजन भी बनाते और आग में मांस भी पकाते लेकिन आग अपवित्र नहीं होता आग में वो दोस नहीं लगता क्यों क्योंकि आग में अपना विसिस्ट गुन है पावनत गुन है दाहकत गुन है इस कारण से ही लेकिन इसका अर्थ यह नहीं कि सामर्थवान को दोस नहीं लगता जो सामर्थवान है उसको दोस नहीं लगता ऐसा अर्थ मत लगाईएगा इसका अर्थ यह है कि जिसमें दोस नहीं होता है वही सामर्थवान है ऐसा नहीं कि इस देश का मालिक जो है सामर्थवान है जो करेगा समच्छाई होगा जिसमें दोस नहीं होता है उसी को सामर्थवान कहना चाहिए और जिसमें दोस है वो सामर्थवान नहीं हो सकता लेकिन यदि आपकी बेटी तपस्या करें तो सब कुछ संभव है तपबल रचई प्रपंच विधाता तपबल विष्णु सगल जगत्राता तपबल रुद्र करई शंधारा तपते अगमन कच्छु संसारा तपश्या से सब कुछ संभव है तपश्या के बलपर ही ब्रमाजी स्रिष्टी का निर्मान करते हैं तपश्या के कारण ही विष्णु संसार का पालन करते हैं और तपश्या के बलपर ही रुद्र संसार का संहार करते हैं श्री नारत बाबा ने कहा कि तपते अगमन कछु संसारा तपस्या यदि कोई करे तो इस संसार में कुछ भी असंभव नहीं है सब कुछ संभव हो जाता है तप बल रच इप्रपंच विधाता तप बल वेष्णु सकल जगत्राता तप बल रूद्र करही संहारा तप बल रूद्र करही संहारा तपते अगमन कछु संसारा तपते अगमन कछु संसारा तपते अगमन कछु संसारा तपते अगमन कछु संसारा बोले हे मैया इस संसार में तपस्या से कुछ भी असंभब नहीं है सब कुछ पाया जा सकता है और जो तपस्या नहीं करता है तो तप का उल्टा क्या होता है तप हुआ और उसका उल्टा होता है पत, पत माने पतन आजकल की माता ये अपने पती को क्या कहते हैं हस्वेंड कहते हैं, पती नहीं कहते है और आजकल के उरुषबर्ग के लोग भी अपनी पतनी को पतनी नहीं कह करके और और नाम से पुकारते हैं जबकि इसके पीछे एक बड़ा तात्विक अर्थ चुपा हुआ है पत्नी और पती दोनों पत धातु से बने हैं हमारे यहां जब दुरगा सब्तसती का पाठ होता है तो क्या कहते हैं यादेवी सर्भभूतेश मात्री रूपे न रशंस्तिता नमस्तस्ये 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 नमो नमहा जब किसी लर्की का विवा हो जाता है तो उससे पहले उसका अलग नाम होता है लेकिन जब विवाह हो जाता है यदि किसी का नाम जानकी है और उसके पिता का नाम राधारमन जा है तो लड़कियां अपने नाम के पीछे क्या लगाती है या तो जानकी जा या जानकी कुमारी लेकिन जब विवाह हो जाता है तो जानकी देवी के नाम से जाने जाती है क्यों? क्योंकि विवाह के बाद उसमें दिव्यता आ जाती है दिव्यते प्रकास्यते यासा देवी देवी का अर्थ ही है जिससे दिव्यता आए और आप देखते होंगे कि जब किसी लर्की का विवाह होता है तो उसके सरीर में दिव्य संसकार आ जाता है उसका स्वरूप बदल जाता है और भगवत क्रिपां से धेरे-धेरे सुभाव भी बदल जाता है दिव्यते प्रकास यते अनेन यासा देवी जिससे दिव्यता आये प्रकास आये वही देवी एक पंडिजी थे मिथिला के कलकत्ता में पंडिजी की बरी पूछ होती है वहां गए बरे परहे लिखे थे व्याकरण का ब्रहिया ग्यान था लेकिन तुलसी बावा मानस में लिखते है पंडित सो जोगाल बजावा आप पढ़े लिखे कितना है ये मैटर नहीं करता आप कितना बरहियां से यह जमान को प्रसंद कर देते हैं सबसे बरी बात यह है आपने क्या कहा उससे कोई मतलब नहीं अजमान को यदी अजमान प्रसंद हो गए तो आपका माले आप माला माल हो जाएंगे यदी अजमान प्रसंद नहीं हुए आप चाहे कितने भी विद्वान है तो कोई काम ने बनने बाला एक सेठ के यहां मारवारी सेठ के यहां ओपंडी जी गए जो परहे लिखेते उन्होंने का याद एवे शर्बभोतेशु मात्री रोपे नशंस्थेता नमस्तस्ये नमस्तस्ये नमो नमः लेकिन जो मिथिला के बारे में जानते होंगे उनको पता होगा कि याद एवे शर्बभोतेशु जैसे यग्य नहीं बोलते जग्य बोलते हैं शष्ठी नहीं बोलते हैं मिथिला में याद एवे शर्बभोतेशु मात्री रोपे नशंस्तस्येता लेकिन उस सेठ के यहां एक दूसरा पंडित पहले से पूजा करते थे ज्यान से सुनिएगा तो दो पंडित को ये एक पंडित कभी नहीं बरदास्त करेगा कि मेरा जजमान किसी और पंडित से पूजा कराया जो पंडित पहले से ही किसी यजमान के यहां है उस पंडित को ये बात पचेगा नहीं कि मेरे यजमान को कोई और अपना ले तीन महिना के बाद जब छुट्टी में आया देखा कि मेरे यजमान तो किसी और पंडिती से पूजा करवा रहे हैं और हैं भी बिद्वान बेशबुसा से भी बानी से भी बिद्वान लगते हैं और मैं ठहरा मुर्ख पंडित अब यजमान तो इसको इसके वुपर बरस गए हैं प्रसन्ने है विद्वान पंडित थे भाई यजमान को माला Maal कर दिये लेकिन मुर्खकม लाठी बिचे कपार कहावत हैं ना मुर्खक लाठी बिचे कपा सो मूर्ख पंडित ने देखा कि इसको हटाना कैसे है तो जजमान के पास गए और बोले कि आप कितने मूर्ख आदवी हैं अरे आपका पैसा भी जाता है और भगवती भी आपके घर से जा रही है यह जमान ने कहा कि यह कैसे आप जब पंडीजी पाठ करते हैं तो वहां बैठिएगा और सुनिएगा पंडीजी क्या कहते हैं जादेवी शर्ब भूतेशु मात्री रोपे न संस्तिता जो भगवती बचपन से ही आपके घर में रह रही थी उस भगवती को यह पंडित भगा रहा है जादेवी शर्ब भूतेशु बोले सुद्ध क्या होना तो मुर्ख पंडित ने कहा कि आदेवी शर्ब भूतेशु मात्री रोपे न संस्तिता अच्छा हे भगवान इसी लिए तो तीन महिना से मेरा कोई नया काम नहीं हुआ है कोई लोटरी नहीं लगी है यह पंडित गलत पाठ करता है उसे बिद्वान पंडित को बीचे पाठ को हो क्या गया तो पहले बाला जो पंडित था जो मुर्ख अउसको ज्यादा नहीं था लेकिन सब्द का चातुर्य था पंडि जी कैसे यजमान को प्रसंद करें ये बात उसको पता था कि खुलिए तो यह पंडिता है कि आदेवी शर्व भूतेशु और आप कहते हैं जाद लेकिन ये मैंने हाश्य भिनोद में कहा इसको हरदय में न रखियेगा बिद्वान सरवत्र पूज्यतु बिद्वान की सरवत्र प्रत्रिस्था होती है धन वर्दा ब्रद्दा आईवर बर्धास्त तथे वुचवत थे सरवेपीगान वर्धास्चा किंकरा अगराश शिश्य संध्यांसिので स्र्श्ट्य जो ग्यान की प्राकाश्धा पर पहुंचे हुए हैं वही सर्व रेष्ट है स्लिए विद्वान शरवत्र पूझति राजा का पूझा अपने देश में ही होता है राजने विद्वान सरवत्र पूज्यति राजा का पूजा केवल अपने देश में होगा लेकिन विद्वान की पूजा सरवत्र होती है कि इसको इधर मद्धिजिए कि तपते अगमना कचु संसार कि यदी संकल्प ठोस होगा मन में सच्ची स्रद्धा होगी विश्वास होगा अपने कर्म के उपर अपने इस्ट के उपर तो लक्ष अवस्य प्राप्त होगा नारद जी ने कहा कि जो तपकरें कुमारी तुम्हारी भावी उमेठ शकहित्र पुरारी लोग कहते हैं कि भाग्य में जो लिखा है उसको कोई मिटा नहीं लेकिन भाग्य का लिखा भी मिठता है कौन मिटा सकता है जो देवों के देव महादेव हैं भगवान शिव को ये स्पेशल पावर है स्पेशल शक्ति है जो तपकरें कुमारी तुम्हारी भावियों मेठ शकहित्र पुरारी बोले प्रमान क्या है म्रिकंडु नाम के रिशी के पुत्र हुए मारकंडेय उनकी आयू के वल पांच बर्श की थी लेकिन सिव जी की आराधना किये तो सिव ने उन्हें अमर कर दिया इस संसार में आठ लोग ऐसे हैं जो आज भी जिवित हैं कौन कौन अस्वत्थामा बलिर व्यासु राजा बली अस्वत्थामा द्रोणाचारी के पुत्र बेदव्यास भगवान जिन्होंने पुरान की रचना की शास्त्र का विभाग किया और वेद का विभाग किया अस्वत्थामा बलिर व्यासु हनुमां सभिभेशना और हनुमान जी भी जिवित ही हैं बोलिएका प्रमान क्या है चारो जुग परताप तुम्हारा हनुमान जी है इसका यही प्रमान है चारो जुग परताप तुम्हारा चारो युग में हनुमान जी का प्रताप उनकी महिमा फैसन विविशन जी जिवित ही है क्रिपः परसुर आमाश्चर कुल गूरू करपाचारिय परशुरामस्च और परशुरामजी सब्तेटे चिरजीवन यह साथ चिरजीवी हैं अमर हैं लेकिन एक और है सब्तेटान अस्मरेणित्यम मारकंडेय मठास्टकम मारकंडिय और यह सिवजी की कृपा से ही ज़जी भी है तो नारद जी ने कहा जो तपकर रही कुमारी तुमारी जो तपकर रही कुमारी तुमारी भावियों में ते सकही त्रे पुरारी आगी में ते सकही तुमारी जो तपकर रही कुमारी तुमारी कि नूटा पकरने तूमार कर के भगा देते हैं पंड़ेजी ऐसी ऐसे उबाद कहते हैं मेरी बेटी के भाग में ऐसा दुलाह होगा आज कलके पंड़ेजी को जनम कुंडली दिखाने जाए या हाथ दिखाने जाए तो दो-चार पत्थर लिखी दें उनका भले अपना बेटा गुरवक हो गया इससे कोई फर्क नहीं परते अरे भाईया यदि पत्थर पहनने से इस सब कुछ ठीक ठाक हो जाता तो पंडे जी अपने बेटा कोई बरहियां बना लेते डाक्टर के पास चले जाए तो दवाई लिख देंगे बाबा जी के पास चले जाए तो भभूत दे देंगे और पंडे जी के पास चले जाए तो बोलेंगे ये अनुस्ठान करवालो सब ठीक हो जाए लेकिन नारद जी ऐसे पंडित हैं ऐसे संत हैं उन्होंने कहा कि नहीं आपकी बेटी को ही तपश्या करना होगा आज कल के पंडित जी कहते हैं फोन पर आप संकल्प कर लिजी पाठ हम कर दें कमाल हैं मतलब कोई मुंबई में है और ठेकेदार पंडित जो होते हैं यहां ठेका ले लिए फोन पर संकल्प करवा लिए अब भगवान जाने वो आम परते हैं किमली परते और यदि ऐसा करने से ही सब कुछ हो जाता फोन पर ही सब कुछ हो जाता कान में एर फोन लगा करके और गीत सुनने से ही कोई गायत हो जाता लोग गुरुजे के पास क्यूं जाते किसी मात्मा के पास क्यूं जाते यह सब बिकल्प है जब कोई और शाधन नहीं बचे कोई और रास्ता ना बचे तो अंत में ये विकल्प है लेकिन आज कल लोग विकल्प को ही संकल्प बना लिये हैं कि जो तप करें कुमारी तुम्हारी नारज जी ने कहा कि आपकी बेटी को तपश्या करना होगा और यदी सिवजी के शात विवा हो गया तो दोशों गुन सम कह सब कोई दोस भी गुन में बदल जाएंगे पारवती जी के बारे में ऐसा सुन करके मैंना रोने लगे नारज जी तो चले गए लेकिन मैंना एकांत में जाकर के पती ही एकांत पाई का मेहना नाथन में समुझे मुनी बैना हिमाले के चरणों में जाकर के प्रणाम करती है महाराज माप करिएगा मैं महात्मा की बात को समझ नहीं पाई है वो आखिर कहना क्या चाहते थे पारवती मैया ने आ करके कहा कि मैया मैंने रात में सपना देखा है एक सुन्दर बटुक ब्राह्मन मुझे आ करके प्रेडित करते हैं तपश्या करने के लिए हिमाले ने कहा कि महात्मा का यही आदेश है नारजी का यही आदेश है तो इन्हें तपश्या करने के लिए भेज दो आरवती जी तपश्या करने चली जाती है जंगल में तपश्या कैसे करती हैं थोड़ा फल ले लेती हैं थोड़ा जल ले लेती हैं कि सरीर में प्रमाद भी ना हो और सरीर कमजोर भी ना हो यदि जैदा भरपेट भोजन कर लेंगी तो नीन्द आएगी फिर भजन में मन नहीं लगेगा कहते हैं ना तीन बार भोजन भजन एक बार उसमें भी आते हैं जन्जट हजार तीन बार भोजन करिए और एक बार भजन करने वैठी तो भजन जैसे करने वैठीए गाय से निन्द आने लगी तीन बार भोजन भजन एक बार उसमें भी आते हैं जन्जट हजार मन मेरा कहता है गंगा नहाओ गंगा नहाओ थोरा यमना नहाओ जाती जाती रस्ते में लग गया बुखार उसमें भी आते हैं जन्जट हजार मन मेरा कहता है मंदीर हो आओं मंदीर हो आओं थोरा दर्शन कर आओं जाती जाती मंदीर में लग गया के वारोश में भी आते हैं जन्जट हजार तो अनेक प्रकार के जन्जट हैं दुनिया में इन जन्जटों से यदी बचना है तो स्रद्धा का टिकट ले करके विश्वास की गारी में बैठ जाए विश्वास व फल दायका यदी बिश्वास होगा तो फल आपको अवश्य मिलेगा लेकन यदी बिश्वास नहीं होगा तो मंदीर में रखी हुई मुर्ति केवल आपके लिए मुर्ति है उसमें भगवान दिखाई नहीं देंगे हम लोग भगवान का दर्शन करने जाते हैं इसका फल क्या है भगवान का दर्शन कम मिलता है जब जनम जनमांतर के पुन्य कर्म उधित होते हैं तब जाकर कि भगवान का दर्शन होता है और भगवान के दर्शन का क्या फल है मम दर्शन फल परम अनुपा जीव पाव निज सहज सरूपा मम दर्शन फल परम अनुपा जीव पाव निज सहज सरूपा मम दर्शन फल परम अनुपा मम दर्शन फल परम अनुपा जीव पाव निज सहज सरूपा जीव पाव निज सहज सरूपा भगवान कहते हैं आप मेरे दर्शन करने आते हैं आपके पुन्य का फल आज यदि आप सत्संग में आये हैं कथा सुन्य आये हैं तो जनमांतरे भवेत पुन्यम जब जनम जनमांतर के पुन्य कर्म उदई होते हैं तभी सत्संग करने का अबसर प्राप्त होता है क्योंकि तात स्वर्ग अपबर्ग शुख धरिये तो लाएक अंग सुन्दर कांड चोथा दोहा तूलन ताही शकन मिली जो सुख लव सत्संग तात स्वर्ग अपबर्ग शुख स्वर्ग माने जह देवता लोग रहते उपर स्वर्ग के सुख को अपबर्ग के सुख को अपबर्ग माने वैकुंथ स्वर्ग के शुख वैकुंठ के सुख ब्रह्म लोग के सुख सब को तराजों के एक पलरे में रखिए और तराजों के दूसरे पलरे में सत्संग के एक छण के सुख को रखिए तुलसी भाबा ने कहा कि तू लनता ही सकल मिले सब सुख बराबर होकर के भी एक छण में जो सत्संग में सुख मिलता है उसकी बराबरी नहीं कर सकता इसे लिए जनमान तरे भवेत पुन्यम तदा भाग बतम लभेत यदि भगवान की कथा सुनने का अवसर प्राप्त होता है तो यह हमारे पूर्व जनम के पुन्यों का फल है अच्छ सत्संग जो करते हैं इसका फल क्या है भगवान का दर्शन जो करने जाते हैं यह तो हमारे पुन्य का फल है कि भगवान का दर्शन होगा लेकिन भगवान के दर्शन से जो पुन्य मिलता है उसका क्या फल है राम जी ने स्वयम कहा है मम दर्शन भल परमनुपा मम दर्शन भल परमनुपा मम दर्शन भल परमनुपा मम दर्शन भल परमनुपा जीव पावनिज सहज सरूपा जीव पावनिज सहज सरूपा जीव पावनिज सहज सरूपा मम दर्शन भल परमनुपा मम दर्शन भल परमनुपा मम दर्शन भल परमनुपा जीव पावनिज सहज सरूपा मम दर्शन भल परमनुपा जीव अपने आपको पहचान आप भगवान क्या है दरपन है भगवान क्या है दरपन ही जैसे दरपन वे हम अपना चेहरा देखते हैं यह दि चेहरा विग्णा रहता है तो इसको ठीक कर लेते हैं उसी प्रकार भगवान को जब भी देखने जाए किसी भी मंदिर में तो भगवान को देख करके आप अपना चेहरा सुधारिये क्यों क्योंकि आप भगवान के ही अंसे हैं इस्वर अंस जीव अविनास ये जीव जो है मानव जो है किसके अंसे है भगवान के ही अंसी भगवान को देख करके आप यह स्मर्ण करिए कि मैं इनहीं का संतान हूँ तो क्या यह सुखी है तो फिर मैं दुखी क्यूं तब पता चलेगा कि वस्तुता हम दुखी है नहीं लेकिन माया में पर करके बंधन में पर करके मूहों में पर करके जब बहुत सारी माया का बोज हम अपने शिर्पर ले लेते हैं तो हम दुखी हो जाते हैं एक छोटा बच्चा को यदि चार-पांच साल का है तो उसको दुखी आप नहीं देखेंगे यदि वो एक्षन के लिए रोता भी है तो उसकी माँ उसे दूद पिला देती है वो खुस हो जाता क्यों? क्योंकि उसे बहुत कामना नहीं होती है उसको बरा-बरा गारी नहीं चाहिए उसको बरा-बरा मकान नहीं चाहिए बहुत पैसा नहीं चाहिए लेकिन जैसे जैसे हम बरे होते जाते हमारे मन में कामनाओं का बोचार लगता जाता है हमारे मन में अनिक प्रकार की कामना होने लगती हैं तो हम दुखी हो जाते हैं जीव पाव निज साहज सरूपा जीव अपने बास्तविक रूप को पहचान ले यही भगवान के दर्शन का पले तपश्या करने गई पारवती मईया तुल सिवामा कहते हैं पारवती जी का तो जन्म भी हो गया वो तपश्या करने भी चली गई लेकिन सिवजी का क्या हुआ जब सती अपना देह परित्याग कर देती हैं यग्य तहस्न हैस हो गया तो ब्रम्हाजी ने सिवजी को मनाया देवताओं ने प्रार्थना की सिवजी मान गए यग्य पूरा हुआ बीर भद्र ने जिस महात्त्मा का दार ही उखार लिया था जैसे प्रार्थना करने ही कई लोगों की आदत होती हैं आप देखेंगे ऐसे मूच आठ ने की अ अब मूच नहीं भी है थोड़ा छोटा भी है तुसको इसको आठते रहते हैं कई लोगों को दार ही नहीं है लिखन ऐसे ऐसे करते रहेंगे उनका सुभाव हो जाता है देरी दीदी ब्रिगु नामन की महात्मा जो थे जिन्हों ने भगवान शिव के गणू की निंदा की थी बीरभद्र ने उनका दारी पकर के उखार दिया जब शिव जी की प्रार्थना करने गए तो आदत तो हो गई थी दारी पर एसे हाथ फेरने की तो हाथ फेरने लगे लेकर याद आया कि दारी तो पहले उखर गया मुह लटक गया , ब्रममाजी ने शिवजी से कहा कि बाबा इनका दार ही उखर गेव है या दार ही के बिना इनको अच्छा नहीं लगता, आप दार ही देदे शिवजी ने कहा कि पूरा दार ही तो नहीं दे पाऊंगा THोरा दे देता हुँ थोरा दे दिया बोले इसी से काम चल जाएगा जिन जिन देवताओं ने सिवजी की निंदा के थी किशी ने दांत दिखा करके खोब हशा था तो बीर भद्रने उनका दांत ही तोड़ दिया जब उस देवता ने सिवजी से जा करके पूछा की भोजन कैसे करेंगे पकौरी कैसे खाएंगे तो बोली सत्तू पी करके काम चलाओ पकौरी खाने के क्या विशक्ता है जब सत्तू पी करके भी जिया जा सकता है तो मालपुआ खाने के इक्षा क्यों करते हो कभीर दास जी ने कहा रोखासो खाखाएके ठंधा पानी पी देख विरानी चोपनी मत लल चाओ जी जो भगवान की किरपा से मिल जाए उसी में प्रसंद रहिए रूखा सोखा खाये के ठंधा पानी-पी लेकिन जब से कोरोन आया तब से ठंधा पानी नहीं रूखा सोखा खाये के गरम पानी पी जिनको करम पानी पेने की नहीं भी आदत थी जब से कोरोणा बेचारा आया सब करम पानी पिने लें हमको लगता है कभिर दासी से कहतर कि इस पंक्ती को बदलबाना होगा थंडा पानी के जगह पर क्रम पानी लिख दिया जाए कि रूखा-सूखा-खाएके गरम पानी पी देख बिरानी चवपरी मतलल चाओ जी लेकिन इसका भाव यह है अब ठंडा पानी गरम पानी के चक्कर वेना परियेगा यह तुमने ऐसे ही कह दिया इसका भाव यह है कि जो भगवानी के किरपा से मिल जाए उसमें खुस देए शुक मिले अथवाद दुख मिले जो मिले उसमें प्रसंद रहिए आप केवल कर्म के अधिकारी है भाग्य लिखा आप नहीं है भाग्य लिखने वाले आप नहीं है परिणाम देने वाले आप नह सिंदेटाने से आम ही मिलता है बवुल का काटा नहीं मिलता है लेकिन लोग यहीं उल्टा सोचते हैं लag तो है बवुल के पेरे और सोचते हैं कि आम का फ़ल मिले मिल तुरूखा सुखा खाएके ठंधा पाने पिय देख विरानी चोबरी मतलल चाओ जी सिवजी प्रशन्न तो हो गए लेकिन ब्रह्मादी देवताओं ने कहां कि बाबा आपके सशुर को तो आपके सशुर का गरदन जो है पहले से ही यग कुंड में डाल दिया गया अब यग कैसे पूरा होगा तो एक बकरी का सिर जो है दक्षप्रजापती के धर में लगा दिया और उसी सवर में बकरा के रूप बकरा के मुशे कैसे अस्तुति करे कोई भगवान सिविकी जो हम लोग पूजा करते हैं तो अंत में क्या कहते है बम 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 महादेव जो कहते हैं उनके सशुर की याद आ जाती है जब दक्षप्रजापती के धर में बकरे का सिर जोड दिया गया तो भी उसी प्रकार से भगवान की स्थुति करने लगी सिव जी को हसी आ गई इसलिए जब भी भगवान सिविकी पूजा की जाती है तो अंत में सभी भक्त कहते हैं बम बम महादेव बम बम महादेव और महादेव भगवान का एक ऐसा नाम है शिव का करोरो मील दूर से यदि कोई जोर से महादेव कहे जैसे भगवान विष्ट्णों की नाम तो अनेक है लेकिन एक बार अजामिल ने नारायन कहा तो भगवान वैकुंठ से आ गए पारिशत को वेज दिये उसी प्रकार भगवान सिव के नाम तो अनेक है लेकिन यदि कोई महादेव कह करके पुकारे तो सिव जी जल्दी प्रशन्द होते हैं जल्दी उसको अपना लेते हैं बोले बाबा प्रशन्द तो हो गए लेकिन जैसे सती की याद आई तो आख सजल हो गया सती के मृत सरीर को कंधे पर लेकर के सिव जी पूरा प्रिथवी का भर्रमन करने लगे और सती का अंग गल गल के जहां गिरा वही एक्यावन सक्ति पीठ बने मैया सती का देह गल गल के जहां जहां गिरा वही एक्यावन सक्ति पीठ बना फिर भी उनका मन शान्त नहीं हुआ पत्नी के बियोग में भगवान शिव सती के बियोग में दुखी रहने लगे एक बार एकांत में जाकर के बैठे जंगल में एक पेर के नीचे ठंडी ठंडी हवा बहे रही थी और सुन्दर हिर्दे में भगवान का ध्यान किये तो समाधी लग गए तुलसी बाबा लिखते हैं कि इसी बीच में तार का सुरणाम का देत्य हुआ जो देवताओं को सताने लगा तार का सुरणाम के देत्य जो हुए देवताओं की उपड़ कि पारवती की द्वारा जो पुत्र होगा वही इस्तार का सुरुकुमार शक्ता है कि शभी बरें अंचम्बित हुए कि सिवजी तो समाधी में बैठें उनका विवाह कैसे होगा पैसे सम ने विचार किया और अंतमें निरनय यह निकला यसि कामदेव को सिवजी के पास भीजा जाए तो काम में वह सकती हैं जो समाधी को तोर शक्ते हैं कि उनकी समाधी को भंग कर्शक्ते हैं कामदेव का स्मरण कि अंदर्स देवता ने कामदेव आये हाथ जोड़ के प्रणाम बोलिये महाराज आग्यां क्या है बोले चले जाए सिवजी के पास और उनकी शमादी को बंग करिये कामदेव ने कहा कि नहीं नहीं मैं ऐसा दुस्कर कारी नहीं करूंगा सिवजी की खृँधागनी में जल करके मैं भसम हो जाओंगा लेकिन बाद में बिचार किया परहित लागी तजय जोड़े परहित लागे तज़ई जोदे है संतत संत प्रसं सहिते परहित लागे तज़ई जोदे है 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 सम्तत सम्त प्रसं सहिते, सम्तत सरिश धर्म नहीं बाए परहित लाग तजई जोदे सम्तत संत प्रसं सहिते, यदि आप से कोई पूछे कि इस संसार में सबसे बरा धर्म क्या है? तो आपको आँख मूंद करके वशे की ही जवाब देना, जो तुलसी बाबा ने दिया तुलसी बाबा से भी किशी ने पूछा कि इस संसार में सबसे बरा धर्म क्या है? परहित शरिश धर्म नहीं भाई दूसरे का हित करना, दूसरे का उपकार करना, दूसरे का अच्छा सोचना, इस से बरा कोई धर्म नहीं और दूसरों के बारे में गलत सोचना, दूसरा का भलाई न सोचना, दूसरा का बुरा सोचना, इस से बरा अधर्म कुछ भी नहीं परहित सरिश धर्म नहीं भाई अठारह पुरान को जब स्री वेदव्यास जी ने लिखा और वेदव्यास जी से किश्री ने पूछा कि जब यदी किसी के पास अठारह पुरान परहने का समय न हो तो आप सब का सार बता देजिए कि सब का मूल है क्या अस्तादश पुराने सो व्यासस्य बचनत द्वयं परोपकारह पुन्याया पापाय परपीड़नम दूसरे का उपकार करना ये सबसे बला धर्म है आप जितनी भी कथा सुनते हैं जो कथा सुनते हैं सब कथा का अर्थ वस यही है परोपकारह पुन्याय परोपकारह पुन्याय परोपकारह पुन्याय परोपकार से बड़ा कोई पुन्य नहीं और दूसरे का अपकार करना दूसरे का बुरा सोचना दूसरे के लिए गलत सोचना इससे बड़ा कोई अधर्म नहीं है कामदीव ने मन में विचार किया कि परहित सरिश धर्म नहीं भाई परपीरासम नहीं अधर्माई परहित लागित जैंजो देहे शंतत संत प्रसंस हीते जो दूसरों के हित के लिए अपना देह परित्याग गड़ देता है संत और भगवंद दोनों उसकी बराई करते हैं इसको एक उदाहरन से समझी संत का जो जीवन होता है वो परोपकार के लिए ही होता है इसी लिए तुलसी दासजी ने संत की उपमा किस चीज से दी है हराम चरित माजसे बालक अंड में साधू चरित शुभ चरित कपाशू नीरश विशत गुनमया फल जाशू साधू का चरित्र जो है साधू का सुभाव जो है कैसा है कपास के फूल के जैसा कपास का फूल जो होता है वो स्वेत होता है उजला होता है उसमें किसी प्रकार का रस नहीं होता है लोग क्या करते हैं उस फूल को पहले तो तोड़ते हैं उसे दूप में सुखाते हैं और सुखाने के बाद उसका बीज निकालते हैं उसके बाद एक फिर कारीगर क्या करता है उसको धूनता है पीटता है मारता है फिर उसका धागा त्यार होता है और जो संत होते हैं उसका फूलवत्ती बनाते हैं हम लोग भगवान की जो आरती करते हैं फूलवत्ती जो बनाते हैं बाती जो बनाते हैं वो कपास के फूल का ही बनता है तो कपास के फूल से संत को उप्मा दिया तुलसी बाबाने क्यों क्योंकि जैसे कपास का फूल जो है स्वयम जल करके दूसरों को प्रकास देता है उसका अस्तित्त मिट जाता है लेकिन वो दूसरों को सुख देता है उसी प्रकार संत का भी सुभाव है सिंत का भी चड़ित रहे अपना भले उसको सुख ना मिले लेकिन वो सिंसार के हित के लिए सोचते हैं संत हिर्दैन अबनीत समाना और केवल एक काम ही नहीं होता कपास के फूल से हजारों काम होते हैं उसका रजाई भी बनाते तकिया भी बनाते हैं वो भले दुख सेंता है लेकिन दूसरे को सुख देता है ठीक उसी प्रकार जो परोपकारी होते हैं जो संत होते हैं जो साधू होते हैं जो अच्छे लोग ह होते हैं वो दूसरों की भलाई सोचते हैं लेकिन आजकल लोगों का सुभाव बदलता जा रहा है लोग दूसरों का ज्यादा बुराई सोचते हैं आजकल प्राया सभी लोग दुखी हैं लेकिन इस बात से नहीं कि मुझे दुख है इस बात से दुखी है कि मेरे परोशी वाले आगे क्यों बढ़ रहे मेरा बेटा सराब पी रहा है रोड पर ऐसे लावारिष के तरह घूम रहा है इसका दुख बात में होता है इसका बेटा अच्छा कैसे बन गया इंजिनियर कैसे बन गया रहे तो मेरे शामने जोपरी में रहता था महल कैसे खड़ा कर लिए इसी बात से वो परिशान लेकिन एक महात्मा का बड़ा सुन्दर आदेश है भला किसी का करना सको तो बुरा किसी का मत करना उस्प नहीं बन शकते हो तो काटे बन कर मत रहना भला किसी का करना सको तो बुरा किसी का मत करना उस्प नहीं बन शकते हो तो काटे बन कर मत रहना भला किसी का करना सको तो बुरा किसी का मत करना भुस्प नहीं बन सकते हो तो काटे बन कर मत रहना भुस्प नहीं बन सकते हो तो काटे बन कर मत रहना हरी बोर अप्राडार बनना सको भगवान अगर तुम कम से कम इनशान बनो नहीं कभी सैतान बनो तुम नहीं कभी हैवान बनो बनना सको भगवान अगर तुम कम से कम इनशान बनो नहीं कभी सैतान बनो तुम नहीं कभी सैतान बनो तुम बनना सको भगवान अगर तुम कम से कम इनशान बनो नहीं कभी सैतान बनो तुम नहीं कभी हैवान बनो सदाचार अपना न सको तो पाप में पगना धरना सदाचार अपना सको तो साप में तुम नहीं कभी धरना सदाचार अपने करमत रहना सदाचार अपना स्ग्राइब करें सत्य बचन ना बोल सकों तो सूट कभी भी मत बोलो बोलो नहीं पहले तुम तोलो फिर मुझ को खोला करना सत्य बचन नहीं बोल तुम नहीं तो सत्य बचन ना बोल सकों तो सूट कभी भी मत बोलो बोलो नहीं पहले तुम तोलो फिर मुझ को खोला करना बचन नहीं बोल सकों तो भाला किसी का करना सकों तो पुरा किशी का मत करना उस्पन ही बन सकते हो तू काटे बन कर मत रहना भाला किशी का कर नसको तू पुरा किशी का मत करना उस्पन ही बन सकते हो तू घर न किसी का बसा सको तो जो परिया न जला देना मरहम पट्टी कर न सको तो छार न कभी लगा देना घर न किसी का बसा सको तो जो परिया न जला देना मरहम पट्टी कर न सको तो छार न कभी लगा देना मरहम पट्टी कर न सको तो जो परिया न जला देना मरहम पट्टी कर न सको तो छार न कभी लगा देना यदी किसी के गाव में हम मरहम पट्टी नहीं कर सकते तो उसमें नमक भी नहीं डालना चाहिए चाहर न कभी लगा देना इस लिए दीपक बन कर जल न सको तो अंधियारा भी मत करना पश्प नहीं बन सकते हो तो आते बन कर्मत रहना भला किसी का करना सको तो बुरा किसी का मत करना भुष्ब नहीं बन सकते हो तो आते बन कर्मत रहना भला किसी का करना सको तो बुरा किसी का मत करना भुष्ब नहीं बन सकते हो तो आते बन कर्मत रहना आते बन कर्मत रहना भुष्ब नहीं बन सकते हो तो आते बन कर्मत रहना आते बन कर्मत रहना भुष्ब नहीं बन सकते हो तो इस शास्त्र का बस एक ही सार है परहित शरिश धर्म नहीं बाई पर पेरा शम नहीं अधमा यह विचार करके कामदेव जानते थे कि मैं मर जाओंगा अच्छे कुछ लोगों का स्वाभावी प्रेम होता है किसी चेज से आज कल लोग प्रेम करते हैं तो चाहते हैं कि बदले में मुझे भी प्रेम मिलो कि यहीं इसका सोमान करता हूं तो मैं अपएक्षा रखता हूं कि मुझे भी बदले मं संमान मिले waar ब्रेम इसका ठीक भी परीत है इस आप किसी कीरे से पूछे वह जानता है कि इस्प्रकास पर जाओंगा यदि बद्द्द्ति पर जाओंगा तो मैं जलकर के रहाख हो में लोट करके नहीं आऊंगा लेकिन मनमें विचार आया कि यदि मेरे मरने से संसार का ही तो होता है तो मुझे मर जाना ही चाहिए लेकिन जब काम देव चला तो स्त्री तुलसी बाबा ने लिखा भय काम बस जोगी से तापस पावरिन की को कहें देख ही चराचन नारी मैजे ब्रम्ह मैजे देखत रहे अबला भी लो कहीं पुरुस मैजग पुरुस सब अबला मैं सभी लोग काम के बस में हो गए भय काम बस जोगी से तापस पावरिन की को कहें बरे बरे महात्मा जो थे बरे बरे तपस्वी जो थे सभी काम के बस में हो गए भय काम बस जोगी सितापस पावर इनकी को कहे और जो पावर लोग है जो दिनात काम में ही रमे रहते हैं बाला उसकी गंती कौन करे देखें च लाचर नारिमेजे व्रम्ह मेदेखत रहें देखें काम का प्रावल्य कितना है यह कवका अधिक्द क्यों हो जाए जीवन में तूसकी प्रव्रत्याँ बदल जाती है इस यह बढ़्ष्या प्रवेस्व होने के बाद व्यत्ती मूड़ हो जाता है न्दा हो जाता धार उसे अगे पीछे कुछ सुजाई नहीं देता दिखाई नहीं देता रहे जो पूरे शुषार सीटार का सिचा राम में देखता था आज पूरे सुषार को इस्त्री में देखने कए ह créd पूरुष स अपने आपको छोड़ करके सबको सित्री ही समझ बैठा और हर एक इस्त्रियां खुद को छोड़ करके सबको पुरुस ही समझ बैठा यह काम का प्रभाव है इसका अर्थ है तुलसी वावा कहना चाहते हैं जब जीवन में काम आता है तो व्यक्ति अपना अस्तित्व ही भूल जाते अपना स्वरूप भूल जाता है और इसका सबसे ब्रमारा प्रमान रावन है चलत दसानन डोलत अबनी जब रावन चलता था तो प्रथवी कांप जाती थी सारे देव गंधर वयक्ष किन्नर जितने थे सब तर-थर कांप देथे लेकिन जब रावन की हिर्दें में काम का प्रवेश हुआ और सन्यासी का वेश धारन करके सीता का हरन करने के लिए रावन गये तो इतंइ चलंगी स्वान की नाई तुल्सी बाबा ने कहा कि ये कुट्टा की तरह जा रहा है जैसे कुट्टा क्या करता है किसी के घर में छुप परके गुश्ता है ऐसे जिस रावन के डरसे पुरा प्रतवी कापते थी पूरा देवता लोग कापते थे वह देवता भी आज निडर हो गए प्रिथवी निडर हो गई क्यों क्योंकि रावन के हिर्दय में काम का प्रवेश हो गया और जब काम का प्रवेश होगा तो इत्व उत्य चलें स्वान की नाई कुट्ति की तरह चुपर के जाने लगे तुलसी बाबा ने काम का बाहुल्य बताया है भय काम बस जोगी सताप सपावरिन की को कहीं देख ही चनाचर नारी मैं जे ब्रम्ह मैं देखत रहे अबला विलो कहीं पुरुष मैं जग पुरुष सब अबला मयं तुलसी दासी से किशी ने पूछा कि ये कव तक रहा दुई दंड भरी ब्रम्हांड भीतर काम कृत को तुक आयं दो ब्रम्हांड दो प्रहर्त दुई दंड दंड माले सब के मनमन सिजहरें लेकिन कलम वहां जाकरन कर रुक गया हर आंद मानजी प्रकट होकर के भग्वान से प्रकट होकर के तुलसी वाबा का हात पकर लिए क्या लिखरें आप धरीन काहो धीर सबके मनमंसी जारे मतलब सब को कामदेव ने हरण कर लिया सबके मन तो ही नहीं रह जाएगा तब जाकर के तुल सिदास जी लिखते हैं जे राखे रघो भीरते उबरेते कानम जिसने राम जी को हिर्दे में रखा जिसने या ऐसा सोचा कि हम राम जी के और राम जी हमारे है एक मात्मा का भाव है हम राम जी के राम जी हमारे है हम राम जी के राम जी हमारे है हम राम जी के राम जी हमारे है मेरे नैनों के तारे है मुझे प्राणों से भी प्यारे है मेरे आँखों के तारे है मुझे प्राणों से भी प्यारे है मुझे प्राणों से भी प्यारे है हम राम जी के राम जी हमारे है ये राम जी कौन है जो गानी का गीध को तारे है जो गानी का गीध को तारे है हम खरे इनी के द्वारे है अब खरे इनी के द्वारे है हम राम जी के राम जी हमारे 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 है किर्टन ऐसे नहीं हाथ उठा कर गेगा ये सभी लोग हम राम जी के राम जी हमारे है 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 माता जी आप लोग जैकारा लगाती है ना हमको शुनाई नहीं दिया अचे लगाती है अच्छी बात लगाना भी चाहिए क्योंकि हमने पहले ही कहा कि भगवान के जैकारा में कंजोसी नहीं चलेगी और आप ऐसे नहीं मानिएगा तो मुझे मनाने भी आता है मानना तो परेगा है और देखिए प्रेम एक ऐसा सब्द है जो प्रेम में जब भगवान जुक सकते हैं तो प्रेम से तो किसी को जुकाया जा सकता है मैं जबरदस्ती नहीं लेकिन प्रेम से तो हर किशी को प्रयास करूंगा कि भगवान में जूले प्रेम में वह सामर्थ है प्रेम में वह सक्ती है वो बल है प्रेम कैसा शब्द है कैसा गुन है प्रबल प्रेम के पाले पर कर प्रभु को नियम बदलते देखा अपना मान टले टल जाए भक्त का मान न टलते देखा तो प्रेम में बरा सामर्थे राम ही के वल प्रेम पियारा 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 रामाहिटे बलते पपियारा जानिले हो जो जान निहारा जानिले हो जो जान निहारा जानिले बलते पियारा तो आज कान खोल करके सुन लीजी राम ही केवल प्रेम पियारा राम जी को केवल प्रेम चाहिए और चिस्तो राम जी को मिथिला में मिल ही गया राम जी को केवल प्रेम चाहिए मिथिला में राम जी को सब कुछ मिला इस राम कथा के मंच से हम राम जी की कथागा रहे हैं ये नौ दिन की कथा है आज कथा का दोसरा दिन है परसो जाकर के भगवान का जन्म होगा कौन सा दिन रहेगा मंगलवा परसो भगवान का जन्म होगा और कल भगवान स्रिव और मय्या पारवती का बिवा होगा उसके बाद भगवान की अवतार की कितने कारण है ऐसे तो हरी अनन्त हरी कथा अनन्त कहां ही सुनही बहु विधी सबसंता भगवान के अवतार के अनेग कारण है लेकिन उसमें चार-पांच मुख्य कारण है जसके जड़चा हम व्यास पीट से करें गए तो मिथिला में जब हमारे राम आये उनको सब कुछ मिला किसी ने भगवान से स्वयम पूछा कि ठाकुर एक बात बताओं आपको सबसे ज़्यादा क्या चाहिए तो राम जी ने कहा राम ही के वल प्रेम पियारा जानि ले हुजो जान निहारा और यदि राम को प्रेम से प्रेम नहीं होता तो क्या गीद को भगवान अपनाते क्या गनिका को भगवान अपनाते क्या गजिंद्र को भगवान मुक्ष प्रदान करते नहीं सबने भगवान से प्रेम किया और प्रेम में ही वह सामर्थिता की भगवान को भी जुका दिया इसे लिए मैं कहता हूं और हमारे मिधिला में बड़ा प्रेम है मिथिला में और चीज आपको मिले न मिले लेकिन प्रेम बहुत मिलेगा मिथिला की लोगों से मिलिएगा तो प्रेम बहुत मिलेगा आप बोलिएगा कि आप मिथिला के हैं इसलिए आप कह रहे कोई अपने दही को खटा नहीं कहता लेकिन हम ऐसे जोट मूटका नहीं कह रहे हम प्रमान भी देंगे आपको यदि मिथिला से जैदा प्रेम कहीं रामजी को मिलता तो कहीं और जाकर के ससुराल बनाते मिथिला में ही ब्याह करने क्यों आई क्योंकि जानते थे पूरे प्रत्वी में सबसे ज़्यादा प्रेम मुझे मिधिला के लोग ही करते हैं कैसे तो राम जी के एक एक लीला से मिधिला वासियों को बड़ा प्रेम था एक मिधिला वासि राम जी को क्या कहते हैं मुरलालन तनिक मुष्कादे मुरलालन तनिक मुष्कादे नयन मा माने नहीं मुरलालन तनिक मुष्कादे नयन माने नहीं मुरा ना नन सर्णिक मुश्वादे नयन मा माने नही हो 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 मुरा लालन तनिक मुश्वादे नयन मा माने नही हो मुरा लालन तनिक मुश्वादे नयन मा माने नही हो मुरा लालन तनिक मुश्वादे नयन मा माने नही हो मुरा लालन तनिक मुश्वादे नही हो मुरा लालन तनिक मुश्वादे नहीं नहीं हो मुरा लालन तनिक मुश्वादे नहीं हो यह तब का गीत है जब राम जी को मिथिलानियों ने गाली दिया तो राम जी का मुँ लटक गया था माथे मनी मुरिया भाल परचानन माथे मनी मुरिया भाल परचानन माथे बड़ी मुरिया भाल परचानन तनि मुरिया के लट हटवादे नयन मामाने नहीं मुरा लालन तनिक मुश्वादे नयन मामाने नहीं दुलहा दुलहिन सरकार के कि यह दुलहादे नहीं कि अकी मुरिया बड़ी के लट है । कि भी कि भी यह बड़या घजकन पर पर दुलहादी कि ऐड़ीड परचाई प्रह भाल ओक नहीं कर दुलहादे भालोबचान.." आख कजिराने सुन्दर बदन पर सुन्दर बदन और नेना कजिरारे मैथि लानिया कहती है हे राघवजू आपके सुन्दर सुन्दर मुखरे पर ये कजरारे जो है और भी सुसोबिद लगरे तनी नैना के पलक उठा दे नैन मा माने नहीं मुरा लालन तनिक मुसका दे नैन मा माने नहीं नैन मा माने नहीं नैन मा माने नहीं मुरलालन तनिक मुश्काद नयन मामाने दिनी नयन मामाने दिनी नयन मामाने दिनी अहां सबत मैथली बुझवे करेचे ना सावगोटे मैथली बुझवेचे ना क्यों क्यों नहीं बुझवे थे थी जे गोटे नहीं बुझवेचे उनका लेल हिंदी बाजब अर जे बुझवेचे उनका मैथली में कहो अजखन राम जी के विवाहक बात तैन तकंत मैथली में कहो मुरा लालन मुरा लालन तनिक मुस्का दे नयनमा माने नहीं तो राम जी के जे मिथिला में मिलें उक कतव ने मिलें सीतासन के सुन्दर धन पतनी कतव मिलें तैन राम जी मिथिला में इलखिनी है अस्तु हम पुना चर्चा करव लेकिन ताही संपुर्व हम निवेदन करी जभय काम बस जोगीश ताप सपावरिन के को कहीं देख़ई चराचर नारी मेजे ब्रम्ह मय देखत रहे अवला विलो कहीं पुर्ष मय जग पुर्ष सब अवला मयम दोई दंड भरी ब्रम्हांड भीतर काम कृत कवतुक आयम धरीन काहो धीर सब के मन मन से जहरे जे राखे रगवीर ते उबरे ते काल महू जीन जीन लोगों ने भगवान को अफने देखा होगा बिल्ली जो होती है जिस दात से चुहे को काट करके निगल जाती है जिस मुह में उसी मुह से बिल्ली अपने बच्चे का कंट पकर करके एक जगा से दूसरे जगा ले जाती है पर उस बिल्ली के बच्चा को पता है कि मेरी मा मुझे मारेगी नहीं क्यों मा के उपर आस्त्रित है जो भक्त भगवान के उपर आस्त्रित होते हैं भगवान उसकी सदई रक्षा करते हैं और भक्त को ये पहले से पता होता है कि मेरी रक्षा मेरे भगवान करेंगे तो ते उबरे तेहिकालम हूँ जिनराके रगवीर जिसको रामजी ने रक्षा किया या जिसने राम जी को हिर्दे में रखा भगवान ने उसकी रक्षा की ते उबरे तेही कालम हो उस काल में उस समय में वही सुरक्षित रहा जिसको राम जी ने रखा काम देव पहुँचा भगवान सिव के पास लेकिन सिवजी के इस रूप को देख करके कामदेव थर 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 कापनी लगा फिर याद आया कि नहीं मैंने तो देवताओं को वचन दिया है कि मैं आपका कारिय शुद्द करूँगा तो एक आम के पेर पर जाकरके बैठे गए और कामदेव जिस चीज से बढ़ता है काम वो सारा काम के वशंतरितों का आगमन हो गया पसराय नर्थ करने लगी सुन्दर पैजनिया बजने लगी चूरी की खनखनाहत से पूरा स्थान जो है गुंजाई मान हो गया लेकिन सिवजी की समाधी नहीं तोटी जाके राखो साहियां मार शके ना कोई बालन बाता कर शके जो जगबेरी होई जिसको रामजी रखने वाले हैं भला उसका कौन क्या बिगार शकता है सिवजी का कुछ नहीं बिगरा इधर से उधर टस से मस नहीं हुए कामदेव को बरक प्रोधाया कि मेरे दिगाने से भी नहीं दिगए तो आम के पेर पर बैठ गए और सिवजी के हिरदय को लक्ष करके कामदेव ने बान का शनुंधान किया और ऐसे जोड से बान उनके हिरदय में मारा अचानक से समाधी तूटी पूरा प्रमभांड हिलने डुलने लगा सिव के क्रोध से तवसिव तीशर नयन उगारा देखत काव भयों जड़ी छार चारों तरफ जो है सिवजी ने जैसे देखा कहीं काम के पल्लब में छुपे हुए कामदेव को देखा तब सिव तीशर नयन उगारा देखत काव भयों जड़ी छारा जैसे तीसरा नित्र शिवजी ने खोला तो कामदेव जल करके राख हो गया कि इसका अर्थ क्या है इन दो नेत्रों से ही काम क्यूं नहीं जला सिव जी ने संसार को उपदेश दिया कि ये दो नित्र जो है ये तो काम के प्रवेश का मार्ग है जब हम किसी सुंदर इस्त्री को देखते हैं इन नयनों से इन आखों से तो ही इस नयन के मात्यम से हमारे हिर्दे में उसका सौंदर्य प्रवेश करता है काम का प्रवेश हो काम जल करके तो राख हो गया महात्मा सुखी हो गए लेकिन विशई लोग को दुख हुआ कि अब काम दिव चला गया जल गया तो उस शुख नहीं आएगा रती को जब पता चला कि मेरे पती को भगवान सिव ने जला करके राख कर दिया है तो रती दौरती हुई आए चरणों में प्रार्थना किया सरकार मेरे पती मैं तो विधवा हो गई या मेरे पती मुझे कैसे मिलेंगे भगवान सिव का नाम है आशुतोस तुरंद प्रशन हो जाते हैं आसिरबाद दिया कि जब जदोबंस कृष्ण बता रहा हुई है हरन वहा मही भारा प्रिथवी का भ लोने कहा कि बोले वावा हम आपका विवाह देखना चाहते हैं बोले वावा त्यार हुए लेकिन फिर समाध्य में बैठे राम जी ने आकर के बोले वावा को बचन दिया अब किस प्रकार से विवाह की तयारी होती है किस प्रकार से विवाह होगा हम कल की कथा में सुनेंग जाहां ले चलोगे जाहां ले चलोगे जाहानात रख लोगे जाहानात रख लोगे वही मैं रहूंगा जाहां ले चलोगे वही मैं चलोगा ये जीवन समर पीत चरण में तुम्हारे तुम्ही मेरे सरवश तुम्ही प्राण प्यारे ये जीवन समर पीत चरण में तुम्हारे तुम्ही मेरे सरवश्व तुम्ही प्राण प्यारे ये जीवन समर पीत चरण में तुम्हारे तुम्ही मेरे सरवश्व कहना भी होगा कहना भी होगा कहना भी होगा तो कहना भी होगा तो तुम से कहूंगा जहाले चलोगे वही मैं चलूगा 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 तो तो तुम राधे जै हो भी लोग दिल जगाएंडे जैहो ना कोई उलेहना ना कोई अरजी कर लो करा लो जो हो तेरी मरजी ना कोई उलेहना ना कोई अरजी कर लो करा लो जो हो तेरी मरजी ना कोई उलेहना ना कोई अरजी कर लो करा लो जो हो तेरी मरजी ना कोई उलेहना ना कोई अरजी कर लो कर लो जो हो तेरी मरजी सहाओ गिनात जो खुशी से शहो का जहाँ ले चलो गे वही मैं चलो का जहा ले चलोगे वही मैं चलो का जहा ले चलोगे वही मैं चलो का जहानत रख लोगे वही मैं रहो दा जहाने चलोगे बोलिये वाकिये विहानी ना लखी जहाने चलोगे वही मैं चलोगा जहाने चलोगे वही मैं चलोगा जहाने चलोगे वही मैं चलोगा आईए सभी लोग ठाकुरजे की आरती करें आरती आवद विहारी की लखन शिय जनक दोलारी की आरती आवद विहारी की लखन शिय जनक दोलारी की सीश पर क्रीट मुकुट सोहे सीश पर सीश मुकुट सोहे चंद्रिका की छभी मन वोहे सीश पर क्रीट मुकुट सोहे चंद्रिका की छभी मन वोहे रेख कजरारे ननन की लखन शिय जनक दोलारी की आरती आवद विहारी की लखन शिय जनक दोलारी की कपो लन पे अलके जलके हसन पे बिजली सी चमके रेख कजरारे ननन की लखन सी जनक दोलारी की आरती आवद विहारी की लखन सी जनक दोलारी की दन्न सरयो निर्मल निरा निरा भरती रिप्डलन महावीरा भरती रित्तु दलन महावीरा भीरा दन्न सरयो निर्मल निरा निरा भरती रित्तु दलन महावीरा भीरा चरन से वाधन उधारी की लखन सी जनक दोलारी की आरती आवद विहारी की लखन सी जनक दोलारी की पिए जुग स्याम लता जोरी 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 भाजोर मन शब माया तोरी तोरी पिए जुग स्याम लता जोरी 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 भाजोर मन सब माया तोरी तोरी जोरी मन सब माया तोरी तोरी दरश हीत जहो दरश हीत जहो दरश हीत युगल भिहारी की लखन सी जनक दोलारी की आर थी अवद बिहारी की, लगन थी अजनक दुलारी की आर थी अवद बिहारी की, लगन थी अजनक दुलारी की किले हैं थैंक भीक गगर करनां कर सांदंडर एक जाथनान क्या शुंडर एक है ड़ी जह जए एतर हुईं कि फीए गजना शुच्य लुसफ आठा एक जाफी प्मटर वे लिए और शुडर एक कियाना सिपाउल एक शुच्छ किसके पथनें जल थाजुन सिदगॉ reg comments? किसा समय चुछत फिडरांबसे आफटें जल थाज है किसा समय जब के थालम बार काल थालिस जिदारमन्दा за जाजिदारमädस तरवकंब लिए अपड़न, सिद्धारम रभंवास, listi द्वित, ऍवित, खेज़न, सिद्धारम रज़ कम, सिद्राम और सैनुटे सिद्धारमण हरी औ— भागवान का नाम जपनेशे सांती मिलती है भागवान के नाम में यह गुन है कि उनका नाम लेडेशे सांती मिलती है सती पास्चा ताप की अगनी में जल रही थी तजी समाधी संभु अभिनाशी बीते संबत सहज सतासी सतासी हजार वर्ष के बाद सिवजी की समाधी तूटी सतासी हजार वर्ष के बाद सिवजी के समक्ष जाती है सती ने प्रणाम किया सनमुखशंकर आसन दिन नहां सिवजी ने सम्मुख आसन दिया पती के बाद भाग में पतनी का स्थान होता है लेकिन शिवजी ने सनमुख शंकर आसन दिन ना सम्मुख आसन दिया क्यों क्योंकि मन में पहले ही संकल्प कर लिये थे कि इस सरीर से अब मैं सती को पत्नी के रूप में स्विकार नहीं करूँगा सनमुख संकर आशन दिन्हा और फिर से कथा कहने लगे क्योंकि कथा से थाक कथा का उल्टा थाक होता कथा से थकान मिटती है कथा सुनते सुनते यदी शरीर थक जाए इसका अर्थ है इसका मतलब है कि हमने कथा को ठीक से नहीं सुना कथा से तो थकान मिटती है थकान होती नहीं जैसे सम्मुखासंदिया इसी समय तुलसी वावा कहते है हरिद्वार छित्र में जो सती का नई हर है दक्ष प्रजापती ने एक यग्य किया कनखल हरिद्वार में सब को नियोता दिया लेकिन सिवजी को नियोता नहीं दिया अचा समाज में एक बहुत बड़ी बात होती है क्या यदी किसी को ये पता चल जाए कि ससूर और जमाई में बात चीत नहीं होती है लोग चुटकी खूब लेते हैं इधर भी उधर भी मिधिला में एक बड़ा सुन्दर कहावत है घर फोटे गमार लोटे घर फोटे तो गमार लोटे कभी भी अपने घर की बात किसी और को नहीं बताना चाहिए यदि लोगों को पता चल जाएगा कि आपके घर में प्रेम नहीं है तो लोग खूब चुटकी लेते हैं जब देवताओं को यह पता चला कि सिवजी में और उनके ससुर में दक्ष प्रजापती में बातचीत नहीं होती है लराई जगरा चल रहा है तो देवता लोग बिमान को उस कहलास परवत के उपर से ही लेके जाते दिखाने के लिए कि देखो देखो आपके ससुर यग कर रहे और आपको नहीं होता नहीं थी हमको नहीं होता दिया सिवजी तो समझ गए इस बात को लेकिन सती समझ नहीं पाई सती कथा में बैठे थी लेकिन जैसे बिमान के जाने की आवाज सुनाई दी कान में तो उपर उठ करके देखती हैं, तांक करके देखती हैं, बिवान को देखा, सिवजी से पूछा कि ये सारी बिवान कहां जा रहे हैं, देवतालों कहां जा रहे हैं, एक वार यदि कोई ट्रेन लेट हो जा रहे हैं, तो साज समय ट्रेन नहीं पहुंचती है अपने गंतव्यस स्थान पर उसी प्रकार एक वार सती ने गलती कर दी थी कि कथा को ठीक से नहीं सुना और कथा कहने वाले के उपर संदेह किया परिनाम ये हुआ कि ना कथा का लाभ मिला पती ने भी त्याग कर दिया भगवान की परिक्षा लेने चली गई और अभी जो कथा में बैठी है तो मन लग ही नहीं रहाए कथा क्यों क्योंकि शुरू में ठीक से कथा को नहीं सुना मन चला गया वहाँ क्योंकि ये मन तो बरा चंचल है मन बरा ही चंचल है जैसे विमान की आबाज सुनाए दी तो मन चला गया उपर कथा से सिवजी ने बार बार शंजाया लेकिन सती को समझ में नहीं आई तब दो-चार गणों को साथ कर दिये और सती जाती है पिता के घर शास्त्र का आदेश है कि माता पिता के घर गुरू के आस्रम में मित्र के यहां बिना बुलाए भी जा सकते लेकिन यदि कोई बिरोध मांगता है तो वहां नहीं जाने में ही भलाई है किसी ने उनका सम्मान नहीं किया एक मा ने हिर्दे से लगा लिया क्योंकि आखिर मा तो मा होती है मा का हिर्दे बड़ा निर्मल होता है बच्चों के लिए मा के हिर्दे में हर्ष में बात सल्ली रहता है बच्चा चाहें कुछ भी करें लेकिन मा अपने हिर्दै से बच्चे को मानती रहती है सादर भले ही मिली एक माता भगनी मिली बहुत मुशकाता बहन जो थी मुश्कुराने लगी बिना न्योता किया गई लेकिन मा ने हिर्दै से लगा लिया और कहा कि बेटी पिता जी थोरे क्रोधी है एक बार सिवजी से उनका अनबन हो गया था उसी द्वेश के कारण सिवजी को नियोता नहीं दिया इस बात को हिर्दे में मत रखना सती को भी अब बुरा लगा सती सीधे जाती है कहा यज्यमंडप कत होनती खशंब कर भागा कहीं भी भगवानी सिवके भाग को नहीं देखा तो बरक प्रोधा है और अब सती भी मन में विचार करती है हरी हरनी दाशो नहीं जोकाना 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 हो ही पाप गो गात शमाना हो ही पाप गो गात शमाना जहां भगवान सिव की निन्दा हो हरी की निन्दा हो संत की निन्दा हो तो निन्दा करने वाले भी और निन्दा सुनने वाले भी दोनों को गो हत्या का पाप लगता हरी हरनी दाशो नहीं जोकाना ओई पाप गोगात शमाना काटिता सो जीव जो बसाई स्रवन मोधिनत चलिये पराई जहां भगवान की निंदा हो रही हो भगवान शिव की निंदा हो रही हो किसी संद की निंदा हो रही हो तो यदी बस चले तो निंदा करने वाला का जी काट लेना चाहिए और यदी बस नहीं चले तो कान मूंद करके वहां से बिदा हो जाना चाहिए हरी हर निंदा सुनई जुकाना ओई पाप गोगात समाना काट ये तासो जीव जो बसाई यदी बस चले तो जी काट लेना चाहिए और यदी बस नहीं चले तो स्रवनमूदिनत चलिये पराई कान मूंद करके वहां से जाने में ही भलाई है परशती ने मन में विचार किया कि मैं तो दक्ष की पुत्री हूँ और मेरे पिता ने मेरे पती का अपमान किया है इसलिए मैं ये सरीर को ही नष्ट कर दूँगी दक्ष सुक्ष कर संभब यहादे ही दक्ष से ही मेरा ये सरीर है इसलिए मैं सरीर को ही नश्ट कर दूंगी और भगवान शिव को ध्यान करके योगाग्वी में जल करके भश्म हो गई जब रुद्र गणों को ये पता चला तो यग्य को तहस नहस कर दी नारद जीने जाकर के सारा समाचार भगवान शिव को सुनाया बीर भद्र को भेज करके पूरा यग्य को नश्ट कर दिया गया लेकिन जब सतीने देह का परित्याग किया उस समय भगवान से एक ही प्रार्थना की क्या प्रार्थना करती है जन्म जन्म में मैं जहां भी जन्म लूँ मुझे भगवान सिवी ही पती की रुप में प्राप्त हो मैं उनकी ही अरधांगनी बनो उनके चरणों में ही मेरा प्रेम हो यही बरदान मांगी तुलसी बाबा ने लिखा तेहे कारण हीम गिरे ग्रेह जाई जन्मी पार बती तन पाई तेहे कारण हीम गिरे ग्रेह जाई जन्मी पार बती तन पाई तेहे आरण रहे में कीरिगे जाई जन्मी पार बती तन पाई इसी कारण से सती चुकी भगवान से प्रार्थना के थे कि मैं जहां भी जन्म लूँ मुझे भगवान सिवके चरणों में ही प्रेम हो इस कारण से पार्वती के रूप में माले के घर में पुत्री बनकर के उत्पन्न हुई स्रद्धा में और विश्वास में अंतर होता है स्रद्धा में विश्वास में अंतर होता है भावानी जो है स्रद्धा की स्वरूपा है और भगवान सिव क्या है विश्वास के स्वरूप है स्रद्धा हमारी जुरती है स्रद्धा तूट जाती है जैसे किसी का आच्रन मुझे बहुत अच्छा लगा किसी का ब्यवहार मुझे बहुत अच्छा लगा किसी का सुभाव अच्छा लगा तो उससे हमारी स्रद्धा हो जाती है उस पर हमारी स्रद्धा हो जाती है लेकिन जैसे कुछ बुरा लग गया तो स्रद्धा तूट जाती है ठीक उसी प्रकार स्रद्धा सुरूपा सतीने दे परित्याग किया और पुनह कि पार्वती की रूप में हिमाले की पुत्री बन करके जन्नम लेती है लेकिन जब संत का आगमन होता है कब जब स्त्रद्धा धेरे-धेरे-धेरे-धेरे बढ़ने लगती है पार्वती की रूप में हिमाले की बेटी बन करके आई और स्त्रद्धा जैसे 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 बढ़ने लगी तो संतनारद का आगमन हुआ नारद जी के चरणों में हिमाले ने प्रणाम किया मैना ने प्रणाम किया और अपनी बेटी पारवती को भी कहा कि प्रणाम करो मैं इस व्यास पीट से निवेदन करना चाहूंगा कि आप भी अपने बच्चों को सिक्षित करिये सिक्षा देजिये क्या अपने से बरों को प्रणाम करना चाहिए बरों को प्रणाम करने से लाभ क्या मिलता है अभिबादन से लस्या नित्यम्र दोप शेविना चत्वार इतस्यवर धन्ते आयुर विद्या यशो बलम अपने से बरों को प्रणाम करने से आयुर बरता है विद्या बरती है यस बरता है और बल बरता है आयुर विद्या यशो बलम लेकिन आजकल ये परमपरा नस्ट होती जा रही है बच्चे प्रणाम करना भूल गए है अपने बच्चों को प्रणाम करना सिखाईए प्रणाम करने से आशिरवाद मिलता है आशिरवाद में देखे चार अक्षरे हैं आशिरवाद चार अक्षरे तो किसी को जब हम प्रनाम करते हैं तो बदली में हमें चार आशिरवाद मिलता है यह चार चीज मिलते हैं पार्वती ने भी संत नारद बाबा को प्रनाम किया नारद जी ने हाथ देखा सभी माता-पिता को अपनी बेटी के जनम से डर नहीं लगता बस एक ही चिन्ता रहती है कि कैसा घर होगा, कैसा बर होगा इस बात से तू सभी माता-पिता थोड़ी चिन्तित रहते ही है माता जी वही से देजिए कोई नी ठीक है आप वहां दे देजिए पंडी जी शरा देजिए नारद जी कहते हैं कि आपके बेटी के भाग में सभी सद्गुन है सभी सद्गुन है सबलच्छन संपन्न कुमारी होई है संतत्पिय ही पियारी सदा अचल एही कर अही बाता एही तेजस पई हैं ही पितुमाता एही तेजस पई हैं ही पितुमाता सदा अचल एही कर अही बाता इनका जो सोभाग्य होगा वो सदा अमर होगा लेकिन एक आध अबगुन भी है अब अगोन क्या है अगोन अमान मात पीतो हीना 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 बैटीने क्या कहां यदि आजका जो असी ऐसा किषी के अ बेटी के बारे में कहता तो माता चाहते हैं कि हमारे बेटी ये बाग दुवाग में ऐसा दुलाय हो बनारद अगुनामानमा तो पितो इनके जो पती होंगे वो कैसे होंगे तो अगुन जिसमें कोई गुन नहीं होगा लेकिन दूसरा भाव यह भी है कि जो सत्व गुन रजों गुन और तमों गुन से परे होंगे सत्व रज और तम से जो परे होंगे अर्थात निरगुन कौन तो भगवान शिव आमान अमान माने जिसको कोई मानसमान नहीं होगा माता-पिता को यह अर्थ लेते हैं किसका कोई मानसमान नहीं होगा स्माज में प्रतिष्ठा नहीं होगी लेकिन पार्वतेजी अलग अर्थ लेती हैं कि जो मान सम्मान से परे होंगे और मान सम्मान से परे कौन होते हैं कि संद कि सम्मान निनादर आदर हैं सब संद सुखे बिछरंत मही संद जो होते हैं मान सम्मान से परे होते हैं उनको मान समान से कोई लेना देना नहीं होता वो इन चीजों से परे होते हैं तो स्रोता तो कई होते हैं सबको भाव अलग-अलग लगता है जब नारद जी पारवती मया के हाथ को देख करके उनके भाग दे रेखा के बारे में बताते हैं तो उनके मां और पिता जी अलग अर्थ लेते हैं पर पारवते जी अलग अर्थ लेती है पारवते जी क्या अर्थ लेती हैं कि अगुन माने जिसमें कोई गुन नहीं होगा ये अर्थ कौन लेते हैं पारवते की मां जो है मैना मैया वो अर्थ लेती है लेकिन पारवते जी क् कि जो सत्तोगुन, रजोगुन और तमोगुन से परे होंगे अर था तो भगवान सीव अमान माने जिसको मान सम्मान से कोई लेना देना नहीं होगा ऐसे कौन तो भगवान सीव पर उनकी मा क्या आर्थ लेती है जिनके समाज में कोई प्रतिष्ठा नहीं होगी कोई मान सम्मान नहीं होगा मा तो पितो हीना जिनके माता पिता का कोई ठिकाना नहीं उसको हम क्या कहते हैं लावारिस कहते हैं जिसके माबाप का ठिकाना नहीं उसको लावारिस कहते हैं लेकिन पारवती जी क्या अर्थ लेती है कि जिनके माता पिता नहीं अर्थात जो सवके माता पिता है भवानी शंकरोबंदी काली दास जी ने अरगुवंसम में बड़ा सुन्दर भाव कहा है कि वागर्था विवसंप्रिक्तो आगर्था प्रतिपत्तय जगता पितरोबंदे पारवती परमेश्वरो जगता पितरोबंदे संसार के माता पिता कोण है तो भगवान सिव और मैया पारवती ही संसार के माता पिता जब नारद जी ने कहा कि मात पित ही ना Damn तो सती अर्थ लेती है einzige कि जो सबके माता पिता है पर उनकी माता पिता ने अलग अर्थ लिया उदासीन सबसंसय चीना जो हर शमय उदासीन रहेंगे उदासीन कौन रहते हैं जो एकांत बास जैदा करते हैं एकांत में जो भगवत प्रेमी होते हैं भजन करते रहते हैं सिंसार से उनको जैदा लेना देना नहीं होता है उनको केवल अपने राम से अपने कृष्ण से अपने भगवान से मितलब होता है उदासीन सब संसेचीना जोगी जटिल अकाम मन नग्न अमंगल बेश असस्वामी एकामिलाही परिहस्त अशिरेख नारद जी कहते है जोगी जटिल अकाम मन ध्यान से सुनियेगा आपके बेटी के भाग्में कैसा दुलः है तो जोगी जटिल अकाममन जो जोगी होंगे यदि आपको कोई कहे कि आपके बेटी के भाग्में जोगी दुलः है तो आप करेंगे भई जोगी फकीर से कौण दिवाह करना चाहता है कि हर कोई चाहता है कि मेरा दुला जो हो एंडलसम हो सुंदर हो देखने में स्टाइलिस्ट हो आजकल के जमाने का हो पुराने जमाने का पुराने खयाल का ना हो लेकिन नारद जी ने तो कहा कि जोगी जटिल अकाम नगन अमंग अलबेश असस्वामी एह कामिला ही परिहस्त अशिरेख आपके बेटी की भाग में जो अधारन करने वाला आजकल पतानी कौन-कौन से स्टाइल चले अब देखिएगा कहीं लोगों को आगे से बाल को लाल कर लेते हैं पीछे से काले कहीं लाल कहीं उजला कहीं पीला यह सब आजकल के युग का प्रभाव हैं इतना सुन्दर केस को इतना बेकार बना लेते हैं यह चारों साइड से कटा लिए कटोरी कट जैसे मुरगा सब क्या मुरगा सब को आपने देखा होगा उसके सिर पर इतना बाल चुड़की जैसा ऐसा लटका रहता है अब यह है उसको तो भगवान का देन है लेकिन भगवान ने यदि पूरा सिर में बाल दिया है तो कोई क अलग अलग स्टाइल है अब हमको तो नाम भी पता नहीं कि कट का क्या नाम है लेकिन चलिए कोई बात नहीं जैसा बहे बयार वैसा पीठ औरी आजकल यही फैसन चल रहा है तो ठीक है कई लोगों को देखिएगा सुन्दर जिन्स को फार करके यहां गुटने के सामने फार देते क्या स्कल का स्टाइल ही यह यूग का प्रभाव है इसमें किसे का कोई दोस नहीं है भागवत की कथा में जब भक्ति महरानी के पास स्री नारत बाबा जाते हैं दुख का कारण पूचते हैं तो नारत जी ने कहा कि अयम तो युग धर्मो ही बढ़तते कस्चे दूशनम जब भगवती भक्ति महरानी ने यह कहा कि इदम स्थानम परित्यज्या विदेशम गम्मेते मया मैं यह स्थान छोड़ करके विदेश सली जाओंगी तो नारत जी ने कहा कि मां आजकल सब तो व अपना संसकार अपनी मर्यादा को भूल करके दूसरे को उसकी संसकर्थी को हम अपनाते हैं जवकि अपनी संस्कृती को पहचानना अपनी संस्कृती को बचाना ही सबका परमधर्म जो जहां का हम मिथिला के हैं तो मिथिला के संस्कृती मिथिला का संस्कार हम में होना चाहिए आप यदि नेपाल के हैं तो आप में नेपाल का संसकार नेपाल के संसकर्थी होनी चाहिए और यदि ऐसा नहीं है तो आप कहीं न कहीं अपने राष्ट्र के साथ अपने समाज के साथ धोखा करते हैं हम मानब हैं तो मानब वाला संसकार होना चाहिए अस्तु जोगी जटिल अकाम मन नगन अमंगल बेश अस स्वामी एही काहमिल ही परिहस्त अशिरेख इनके हाथ में क्या है इनका पती कैसा होगा तो जोगी जटिल अकाम मन किसी के मन में किसी प्रकार का काम नहीं होगा मैना मैया कुछ और भाव लेती हैं कि अकाम माने जिन से बंसी ही नहीं चलेगा भईया लेकिन पारवती के आर्थ लेती है कि जिसके मन में किसी प्रकार की कामना ना हो कामना ही जीव को दुख देता मन में विचार आया कि इतना सुन्दर घर है एक गारी हो जाती तो अच्छा रहता अब जब तक गारी नहीं होगी तब तक मन में दुख होता रहेगा गारी हो गई मन में विचार आया कि घर में एसी लग जाता तो अच्छा रहता क्यूंकि गारी में बैठ करके जाते तो एसी चला करके जाते हैं घर में आएंगे एसी नहीं लगा रहेगा तो आनंद नहीं आएगा अब जब तक एसी नहीं लग जाता घर में तब तक दुख आए इसका अर्थ यह है कि मनुश्य को काम ही दुख देता है और वड़ी सुंदर मात है आजकल लोग दौर रहे हैं सब भाग रहे हैं किसी से पूछिये बाजार में कोई जा रहा है पूछिये कहां जा रहे हैं भाई या बोलेंगे काम से जा रहे है कोई बाजार में मिले सरक पे मिले कहीं भी मिले पूछिये कहां जा रहे हैं क्यूं आये हैं तो काम से आये हैं कहां जा रहे हैं यह बात वो स्वयम कहते हैं तो काम से चला गया मतलब किसे काम का नहीं रहा काम से चला गया मतलब किसे काम का नहीं रहा और एक विक्ति ऐसे होते हैं जो राम के लिए जीते हैं एक काम के लिए एक राम के लिए जीते हैं यदि कोई महात्मा आपके यहां आए तो महात्मा से पूछे कैसे आना हुआ तो बोल तक रहना है तो जब तक रामजी की एक्षा होगी कब जाना है जब रामजी की एक्षा होगी ऐसे जो भी काम करते हैं सब रामजी की एक्षा से लेकिन जो संसार के लिए जीते वो कहते काम से जा रहा हूं काम से आया हूं जो राम राम कहते हैं वो राम में मिल जाते हैं और ज किसी काम के नहीं रहेते काम से चले जाते हैं एक संत का बड़ा सुंदर भाव हुए राम का नाम लेकर जो मर जाएगा वो अमर नाम दुनिया में कर जाएगा राम का नाम लेकर जो मर जाएगा राम का नाम लेकर जो मर जाएगा वो अमर नाम दुनिया में कर जाएगा वो अमर नाम दुनिया में कर जाएगा राम का नाम लेकर जो मर जाएगा राम का नाम लेकर जो मर जाएगा कर दो कर दो कर दो ये न पूछो की मर कर किधर जाएंगे वो जिधर भेज देंगे उधर जाएंगे वो जिधर भेज देंगे उधर जाएंगे राम का नाम लेकर जो मर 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 जाएंगे जे हो बात मानो न मानो खुशी आपकी बात मानो न मानो खुशी आपकी हम मुसाफिर है अपने घर जाएंगे हम मुसाफिर है अपने घर जाएंगे हम मुसाफिर है अपने घर जाएंगे राम का नाम लेकर जो मर जाएगा राम का नाम लेकर जो मर जाएगा वो अमर नाम दुनिया में कर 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 जाएगा राम का नाम लेकर जो मर जाएगा राम का नाम लेकर जो मर जाएगा बोलिये भक्त वच्छल भगवान की जैत किसी प्रकार की जैकारा में कंजूसी नहीं होनी चाहिए तो इस संसार में दो प्रकार के लोग होते हैं एक राम के प्रेमी और एक काम के प्रेमी जो राम के प्रेमी होते हैं वो राम में चले जाते हैं और जो काम के प्रेमी होते हैं वो काम से चले जाते हैं किशी काम के नहीं रहते हैं अच्छा संसार में आये हैं तो काम तो करना पढ़ेगा बिना काम के रहने ही शक्ते हैं फिर बीच का रास्ता निकाली है लोगों की दुविधा यह है कि वो राम को छोड़ नहीं सकते हैं और ना काम को छोड़ सकते हैं राम के बिना उनको अच्छा नहीं लगता और काम किये बगएर रह नहीं शक्ते अब दोनों को साथ में लेकर के चलना है तो कैसे चलना होगा कर से करम करों विधे नाना मन राखा हो जाह क्रिपा निधाना हाथ से करम करते रहे लेकिन मन को भगवान के च्रणारविंद में रखी तो काम भी नहीं चूटेगा और राम में मन भी लग जाएगा कर से करम करों विधे नाना मन राखा हो जहां क्रिपा निधाना अच्छे जब आप रास्ता पर चलते हैं तो ट्रैफिक रूल्स का बरा ध्यान रखना पड़ता है दाये चलना है कि बाये चलना है आगे चलना है पीछे सब चारों तरफ देखके चलना परता है अब इदर से गारी आ रहे है तो भी परिशानी उदर से आ रहे है तो भी परिशानी आप साइकल से चलिएगा तो भी बचके चलना होगा मोटर साइकल से चलिएगा तो भी बचके चलना होगा कार से चलिएगा तो भी ध्यान रखना होगा और तो छोरो भईया पैदल चलिएगा तो भी ध्यान रखना होगा कि कहीं कोई गारी आकर के धक्काना मार दे तो सबसे बरियाँ उपाई क्या है कि आराम से 10 रुपे का टिकट लीजिए और बस में जाकर के बैठ जाए ना आपको आगे देखना है ना पीछे देखना है ना आगे देखना है ना इधर उधर कहीं भी देखना ही नहीं है क्या करना है केवल टिकट लेकर के बस में बैठ जाना है अब उस ड्राइवर की जिम्मेदारी है कि आपको आपके स्थान पर कैसे पहुंचाएगा ठीक उसी प्रकार इस अध्यात्म के मार्ग पर भी चलने में बरिकठिनाई है चोटे चोटे चीजों को ध्यान में रखना पड़ता है इसे लिए स्त्रद्धा का टिकट ले करके विश्वास की गारी में बैठ जाईए और आपको पार लगाएंगे कौन तो सद्ध गुरू निर्दे हमाद्यम सुलभं सुद्रलभं प्लभं सुकलपं गुड़ुकरन धार स्त्रीमत भागवत महा पुराण में भगमान सुरुष को देव कहते हैं कि अंद्रदे हमाद्यम सुलभं सुद्रलभं पलभं सुकलपं गुड़ुकरन धारम मयानको लेन नभस्व तेरीतम पुमान भवाब्धीम नतरेच आत्महा आपको कुछ नहीं करना है केवल स्रद्धा का टिकट ले लीजीए तो स्रद्धा की टिकट मिलती कहा है बताई ये तो कौन-कौन स्रद्धा का टिकट लेना चाहते हाथ उठा करके बताई Ukraine समझें नहीं आई एए स्त्रदधा का phrases किसको किसको चाहिए लंग कि जब किसी को जानेंगे तब तो ये कैसे पता चलता है कि राम कैसे है कृष्ण कैसे हैं तो जब सत्संग में आते हैं तभी पता चलता है तो सत्संग के काउंटर पर सरद्धा की टिकट मिलती है सरद्धा का टिकट ले करके विश्वास की गारी में बैठ जाए तो आपको पार लगा देगा कौन सद गुरू लेकिन दुविधा तो यहां भी है आज कर लोग सच्चे गुरू की तलास में लोग कहते हैं सच्चा गुरू खो जो अब भई जब इतना ज्यान हो ही जाएगा क सच्चे कौन है और जूटे कौन है इसका मतलब है कि हम बहुत बड़े ज्यानी हैं सच्चा जूटा का ज्यानी यदि हो जाए तो इसका मतलब है कि हम बहुत बड़े ज्यानी हैं किसी संत नहीं कहा कि नहीं सच्चे गुरू की तलास मत करिए स्त्रद्धा यदि सच्ची राज महल में पली बरही लेकिन सत्संग के क्रिपासे संत की क्रिपासे वो बच्पन से ही भगवान का भजन खूब करती थी एक दिन एक चोर आया और चोर ने देखा कि ये तुमरे शाथ भूई है फिर किसे जांक करके देखा किस को राज कुमारी को कहा कि अच्छा है साधू का वेश बना लिया तिलक लगाली शुंदर वस्तरधारन कर लिया बाना बदल्ले में कितनाट समय लगता है एक्टर के दस-पंद्रा वेश मिन लगता वेश बना लिया साधूखा था चोर गया उस राज कुमारी के पास राज कुमारी ने जैसे देखा कि वेश वूशा से महात्मा आये हैं प्रणामन क्या और कहा कि बाबा पानी पीजिए उस चलिया गुरू ने चलिया महात्मा ने क्या कहा कि नहीं नहीं हम अवैश्णव के हाथ का जल नहीं लेते जो बैस्णब नहीं है जिसके गले में तुलसी की माला नहीं है जो तिलक नहीं लगाता है हम उसके हाथ का पानी भी नहीं पीते बोले बाव हम तो गुरू की तलास ही कर रहे हैं आप ही मुझे दिक्षा दे दीजे मैं आपको ही गुरू बना लूँगी चोर ने देखा की अब तो ये मेरे बस में है बोले हम यहां मंत्र नहीं देंगे यदि तुमको मंत्र लेना हो तो चलो मेरे साथ जंगल में राजकुमारी का हिरदे जो था बरा सच्चा था गुरू के प्रति सच्ची निष्ठा थी उसके साथ चली गई जब जंगल में गई तो उस गुरू ने क्या किया उसका सारा धन ले लिया और धन ले करके विचार किया कि यदि इसको ऐसे खुला छोर दूँगा तो ये जाकर कि राजा से सिकायत करेगी बाद में मुझे दंड मिलेगा तो उस राजकुमारी को एक पेर में बांध दिया और कहा कि जब तक मैं स्वयम ना आओ तब तक कोई आ जाए ये बंधन खोलने मत देना राजकुमारी ने कहा कि ठीक है बाबा जब तक आप स्वयम आ करके मेरे बंधन नहीं खोलोगे तब तक मैं ऐसे बंधी रहूंगी और चोर सारा धन ले करके चला गए प्राता काल हुआ जब राजा ने देखा कि राजकुमारी अपनी कक्षवे नहीं है तो रत परशवार होकर के बेटी को खोजने के लिए गए खोजते खोजते एक जंगल में देखा कि मेरी बेटी तो बेर से बंधी हुई है गया बंधन खोलने के लिए बेटी ने हाथ जोड के प्रणाम किया कि आप पिता जी है आप मेरी पुझ है मैं आपको प्रणाम करती हूं लेकिन गुरू जी ने बांधा है इसको खोलिएगा मत अरे बाबरी हो गई है क्या गुरू का काम बांधना नहीं है गुरू तो बंधन में डाल दे बेटी तुम्हें किसी चलिया ने शाधू का भेश धारन करके तुम्हें ठग लिया है राज कुमारी ने कहा कि जो हो मेरी गुरू के बारे में ऐसे मत बोली है राजा समझा करके ठग गए उसने बंधन नहीं खुलवाया राजा चले गए अपने नारद जी ने देखा कि भई ये बेचारी हिरदे से दुबरी साथ दुई है भगवान के चरणों में इसका बराप प्रेम है लेकिन चोर ने साधू का भेश धारन करके इसको बंधन में डाल दिया नारद जी को देख करके राज कुमारी ने प्रणाम किया देवर्शी नार भूले वेटी ये गुरू नहीं एक चोर था जो तुम्हें तुम्हारे देह में जो सोना चांदी के आभूशन थे उसको देख करके उसके मन में विक्रती आ गई और उसने तुम्हारा धन लेने के लिए चल किया है अरे गुरू का काम बांधना नहीं गुरू का काम तो खो पुले बावा ठीक है आप देवर्शी नारद हैं मैं आपके चरणों में प्रणाम करती हुँ लेकिन मेरी गुरू के बारे मैं ऐसे ना बोली है और नारद जी से भी बंधन नहीं खुलवाई नारद जी ने जा करके नारढ़न से कहा के देखिए आपका भजन करने वाली एक साथ भी राजकुमारी को एक चोर ने गुरू बना करके गुरू बन करके उसका सब कुछ छीन लिया और बंधन में डाल दिया है भगवान ने विचार किया कि चलो हम भी थोड़ा चल करके देखें भगवान बैकुंठ धाम से आ गए नीचे उस राजकुमारी को कहा कि बेटी मैं खोल देता हूँ भगवान को भी राजकुमारी ने मना कर दिया कि नहीं नहीं मैं आपसे बंधन नहीं खुलवाओंगी क्योंकि ये गुरू जी का बंधा हुआ है यदि कोई सामान्य वेक्ति बंधा होता तो मैं खुलवा लेती लेकिन गुरू जी का आग्या है कि मैं जब तक ना आओ तब तक ये बंधन किसी को खोलने मत देना भगवान भी ठक गए नहीं खुलवा खुलवाई हूँ बंधन अब देखी स्रत्धा इसी को कहते है भगवान ने कहा कि जाओ देखना वो चोर कहीं गया नहीं होगा इधर उधर भटक रहा होगा फिर बाना बदल करके किसी को ठगने के चक्क्र में होगा जिसका काम ही है ठगना वो तो कभी साधू बन जाएगा कभी चोर बन जाएगा कहीं गया नहीं होगा नारद जी गए धोंडते धोंडते देखा कि फिर एक जगह साधु का बेश बना करके लोगों को ठगने के लिए तयार था हात पकरा बोले चलो भगवान बुला रहे हैं चोर ने कहा कि मैंने जीवन में ऐसा कौन सा धर्म किया जिसके लिए भगवान मु कि चोर आये थर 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 वेचारा कांपर हाथा कि पता नहीं भगवान आज मारेंगे की जिलाएंगे हाथ जोर के भगवान के चरणों में प्रणाम क्या बोले कम इसकम एक घर तो छोर देते डायन भी एक घर छोर करके नजर टोना लगाती है किसी और को अरे तुम तो उ और फिर वो बंधन से मुक्त हुई अपने घर गए इसका आर्थ क्या है इसका क्या यह मतलब है कि गुरू ऐसा ही होता है नहीं यदि स्रद्धा सच्ची होगी गुरू कैसे भी होंगे लेकिन हमारी स्रद्धा यदि सच्ची होती है तो भगवान भी आ जाते हैं भले गुरू का कुछ सिस्य ऐसे होते हैं जो अपने कारण गुरू का भी उद्धार करते हैं और यही कथा में तो आपने सुना था गुरू चोर था लेकिन सिस्य के मन में गुरू के बचन के प्रति यदि निष्ठा थी तो भगवान भी दर्शना करके दिये विशले संत कहते हैं सच्चे गुरू की तलास मत करो स्रद्धा यदि सच्ची होगी तो गुरू तो स्वयम दिले जाएंगे स्रद्धा सच्ची होनी चाहिए लेकिन हम लोग यहीं मार खा जाते हैं हम लोग सच्चे गुरू की तलास करते हैं सच्चे गुरू की तलास मत करिये स्रद्धा यदि सच्ची होगी तो गुरू भगवान स्वयम बन करके आ जाएंगे इसलिए स्रद्धा सच्ची होनी चाहिए तो सत्संग में ही एक निवेदन करना चाहूंगा यदी गुरु कामी हो यदी गुरु लोभी हो यदी गुरु क्रोधी हो तो गुरु में अबगुन नहीं देखना चाहिए गुरु में माता पिता में महापुरुष में संत में अबगुन भूल से भी नहीं देखना चाहिए यदी गुरु के अंदर काम दिखे तो समझेगा कि ये कृष्ण के रूप में है यदी गुरु मर्यादित हो तो समझेगा राम के रूप में है यदि गुरू में लोब होगा तो समझेगा कि बामन के रूप में है और यदि गुरू में क्रोध होगा तो समझेगा कि परुषराम दरवासा के रूप में है लेकिन जिस भी रूप में है गुरू गुरू ही होते हैं गुरू में अबगुन भूल से भी नहीं देखना करने से ही जीवन में उद्धार होता है श्री कवीर दाशी ने वरिशुंदर बात कहीं है संतन के शंग लागरे तेरी अच्छी बनेगे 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 किसकी किसकी आज तक बनी है द्रुब जी की बन गई प्रहलाद जी की बन गई प्रुब जी की बन गई प्रहलाद हो की बन गई ओई तेरों पर भागरे तेरों पर भागरे तेरी अच्छी बनेगे संतन के शंग लागरे तेरी अच्छी बनेगे संतन के शंग लागरे तेरी अच्छी बनेगे जै हो प्रीअदely बनो क्या कर दो कागा से तो है हंस करेंगे बस तो तहा हम आप सभी भगवान के ही संतान है लेकिन इस माया के कीचर में पर करके हम अपनी चाल भूल गए माया की कालिमा लग गई तो हम अपने आपको कवा मानने लगे और हम दुखी हो गए सद गुरु क्या करते हैं सतसंग की गंगा में नहा करके जो देह में जो आत्मा में जो शरीर में मैल लगा हुआ है उसको धो देते हैं तब पता चलता है कि हम तो हंस हैं किसी लिए कभीर बाबा कहते हैं लिट जाए और के ताग ने तेरी अच्छी बनेगे संतन के संग लाग ने तेरी अच्छी बनेगे संतन के संग लाग ने तेरी अच्छी बनेगे धीराद है सुत्वित नारी भवन परिवारा सुत्वित नारी भवन परिवारा त्याग सके तो अब त्याग रे त्याग सके तो अब त्याग रे सेरी अच्छी बनेगे संतन के संग लाग ने तेरी अच्छी बनेगे संतन के संग लाग ने तेरी अच्छी बनेगे संतन के संग लाग ने तेरी अच्छी बनेगे संतन के संग लाग ने संतन के संग लाग ने तेरी अच्छी बनेगे संतन के संग लाग ने तेरी अच्छी बनेगे कर दो दो पो य쳐 कहत कवीर सुनो भाई साधो कवीर दास्ती के लगभग जितने भजन हैं सब में ये पंगती है क्या कहत कवीर सुनो भाई साधो किशी ने कवीर दास्ती से पूछा कि आप सब को ऐसा क्यों कहते हैं कहत कवीर सुनो भाई साधो साधो का ही नाम क्यों लेते हैं तो कवीर दास्ती ने सुन्दर जवाब दिया जो साधू होगा वही मेरी बात मानेगा जो साधू होगा यह नहीं वो मेरी बात भला क्यों मानेगा इसलिए कवीर दास जी असपस्ट कहते हैं कहत कवीर सुनो भई साधो कहत कभीरे सुनो भाई साधो रामचरण अनुरागरे तेरी अच्छी बनेगी संतन के शंग लागरे तेरी अच्छी बनेगी तेरी अच्छी बनेगी तेरी अच्छी बनेगी बोल संद भगवान की जैश ऐसे नारद बाबा का सुभागमन हुआ कहां हिमाले के घर में जोगी जटिल अकाम मन नगन अमंगल वेश अस स्वामी एही कहां मिल ही परिहस्त अशिरेख तुलसी बाबा ने कहा जे जे बर के दोश बखाने जे जे बर के दोश बखाने ते सब सिवा पही में अनुमाने ते सब सिवा पही में अनुमाने जे जे बर के दोश मखाने जे जे बर के दोश बखाने ते सब सिवा पही में अनुमाने जे जे बर के दोश बखाने जे जे बर के दोश बखाने नारद बाबा ने कहा कि जे जे पर के दोश बखाने ते सब शिब पही में अनुमाने ए मैना मैया मैने दुलहा के जो जो दोस गिनाये हैं मुझे लगता है कि वो सारे दोस भगवान शिब में है लेकिन जो विवाह संकर्शन होई दोसों गुनसम कह सब कोई यदी भगवान शिब के साथ पारवती का विवाह होता है तो दोसों गुनसम कह सब कोई दोस को भी लोग गुन ही कहेंगे कैसे दोस तो दोस होता है और गुन तो गुन होता है लेकिन यदी पारवती का विवाह भगवान शिब के साथ हो जाता है तो दोसों गुनसम कह सब कोई दोस भी गुन बन जाएंगे इसको ऐसे समझे किसी नाला के पानी से कोई पूझा नहीं करता नाला के पानी में कोई उस्त्रान नहीं करता लेकिन वही नाला का पानी यदि गंगा जी में जाके मिल जाता है तो लोग जानते हैं देखते हैं उनकी आखों के सामने नाला का पानी गंगा जी में मिलता है लेकिन फिर भी डुबकी लगाते है जब तक उस नाला के पानी का संबंध गंगा के पानी के साथ नहीं था तब तक वो सुद्ध था स्नान के योग्य नहीं था पाने योग्य नहीं था पीने योग्य नहीं था लेकिन जैसे नाला का पानी गंगा से जाके मिल गया तो दो शौगुन सम कह सब कोई उस पानी में भी गंगा का पानी के प्रभाव से पावनत तो आ गया नारद जी ने कहा दोशों गुनशम कहा सब कोई और ऐसे भी मैया समरत कहो नहीं दोश गोसाई रभी पावक शुरसरी की नाई इसका अर्थ लोग यह लगते हैं कि समरत कहो नहीं दोश को साई रभी पावक शुरसरी की नाई जो सामरत वान लोग होते हैं उनको दोश नहीं लगता बोले कौन कौन से तो रभी पावक शुरसरी की नाई रभी माने सुरिय पावक माने अगनी सुर्शरी माने आपका यह सुन्सरी नहीं सुर्शरी माने देवनदी गंगा मुझे पता चला कि इस नदी का भी नाम पहले सुर्शरी ही था लेकिन कालांतर में चल करके सुन्सरी हो गया लेकिन वस्तुता सुर्शरी का अर्थ होता है देवनदी गंगा सुर्शरी सुर माने देवता और सरी माने नदी अर्थात देवनदी देवनादी मने गंगा रविपावक शुर्शरी की नाई जो अही सेज जो अही सेज सयन हरी करही बुद कचुतिन करदोशन धरही भानु क्रिशानु सर्वर्श खाई तिन कह मंद कहत को नाई आग में लोग सुन्दर भोजन भी बनाते और आग में मांस भी पकाते लेकिन आग अपवित्र नहीं होता आग में वो दोस नहीं लगता क्यों क्योंकि आग में अपना विसिस्ट गुन है पावनत गुन है दाहकत गुन है इस कारण से ही लेकिन इसका अर्थ यह नहीं कि सामर्थवान को दोस नहीं लगता जो सामर्थवान है उसको दोस नहीं लगता ऐसा अर्थ मत लगाईएगा इसका अर्थ यह है कि जिसमें दोस नहीं होता है वही सामर्थवान ऐसा नहीं कि इस देश का मालिक जो है सामर्थवान है जो करेगा समच्छाई होगा जिसमें दोस नहीं होता है उसी को सामर्थवान कहना चाहिए और जिसमें दोस है वो सामर्थवान नहीं हो सकता लेकिन यदि आपकी बेटी तपस्या करें तो सब कुछ संभव है तपबल रचई प्रपंच विधाता तपबल विष्णु सगल जगत्राता तपबल रुद्र करई शंधारा तपते अगमन कछु संसारा तपश्या से सब कुछ संभव है तपश्या के बल पर ही ब्रमाजी स्रिष्टी का निर्मान करते हैं तपश्या के कारण ही विष्णु संसार का पालन करते हैं और तपश्या के बल पर ही रुद्र संसार का संधार करते हैं श्री नारत बाबा ने कहा कि तपते अगमन कछु संसारा तपस्या यदि कोई करे तो इस संसार में कुछ भी असंभव नहीं है सब कुछ संभव हो जाता है तप बल रच इप्रपंच विधाता तप बल वेष्णु सकल जगत्राता तप बल रूत्रकराई संधारा तप बल रूत्रकराई संधारा कर दो तक बनरूद्य कर आहीं संकार्या हूए अब Singh अभवन्य लोग लो औरे ४ अजर दुप्र कर तो ऐतडिया कर तो नद कर दो अफ घर अन अठिमिते देलंड में अठिजन कर द आ कर द ना म mariving did कर दो पतिंदा इंन कर दे तंसारमें तपस्यां से कुछ भी असंभब नहीं है सभकुछ पाया जा सकता है और जो तपस्यां नहीं करता है तो तप का उल्टा क्या होता है तप हुआ और उसका उल्टा होता है पत माने पतन आजकल की माताई अपने पती को क्या कहते हैं हस्वेंड कहते हैं पती नहीं कहते है और आजकल के पुरुषवर्ग के लोग भी अपनी पतनी को पत्नी नहीं कहकरके और और नाम से पुकारते हैं जबकि इसके पीछे एक बड़ा तात्तिक अर्थ चुपा हुआ है पत्नी और पती दोनों पत धातु से बने हैं हमारे यहाँ जब दुरगा सब्तसती का पाठ होता है तो क्या कहते हैं यादेवी शर्व भूतेशु मात्री रूपे नसंस्थिता नमस्तस्यी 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 नमो नमहा जब किसी लर्की का बिवा हो जाता है तो उससे पहले उसका अलग नाम होता है लेकिन जब विवाह हो जाता है, यदे किसी का नाम जानकी है, और उसके पिता का नाम राधारमन जा है, तो लड़कियां अपने नाम के पीछे क्या लगाती है, या तो जानकी जा या जानकी कुमारी, लेकिन जब विवाह हो जाता है, तो जानकी देवी के नाम से जाने जाती क्यों कि विवाह की बाद उसमें दिव्व्यत आ जाते है दिव्यत प्रकास यति यांसा देवी का अर्थि ही है जिससे दिव्यत आए और आप देखते होंगे जभ किसी लरकी का विवाह होता है तुप उसका सुरूप बदल जाता है और भगबत क्रिपा से धीरे-धीरे सुभाव भी बदल जाता है दीव्यते प्रकास यते अनेन यासा देवी जिससे दिव्यता आए प्रकास आए वही देवी एक पंडिजी थे मिथिला के कलकत्ता में पंडिजी की बरी पूछ होती है वहाँ गए बरे परहे लिखे थे व्याकरण का बरहियां ग्यान था लेकिन तुलसी वाबा मानस में लिखते हैं पंडित सोई जो गाल बजावा आप परहे लिखे कितना है ये मैटर नहीं करता आप कितना बरहियां से ये जमान को प्रसंद कर देते हैं सबसे बरी बात ये है आपने क्या कहा उससे कोई मतलब नहीं ये जमान को यदि अजमान प्रसंद हो गए तो आप माला माल हो जाएगे, यदि अजमान प्रसंद नहीं हुए आप चाहें कितने भी विद्वान है तो कोई काम निबन ने बाला एक सेठ के यहां मारवारी सेठ के यहां ओपंडी जी गए जो परहे लिखेते उन्होंने का याद एवे शर्बभोतेशु मात्री रोफे नशंस्थेता नमस्तस्ये नमस्तस्ये नमो नमहा लेकिन जो मिथिला के बारे में जानते होंगे उनको पता होगा कि याको जो भी बोलते हैं मिथिला जाद एवे शर्बभोतेशु जैसे यग्य नहीं बोलते जग्य बोलते शष्ठी नहीं बोलते हैं मिथिला में याको जो भी बोला जाता है जतो जतह समी हसे जब कि यतह है लेकिन यक जो भी बोला जाता है वो पंडिजी जो गए तो बोलते थे कि जा देवी सर्वभोते शुमात्री रोपे नसंसेता लेकिन उस सेठ के यहाँ एक दोसरा पंडित पहले से पूजा करते थे ज्यान से सुनिएगा कि दो पंडित को ये एक पंडित कभी नहीं बरदास्त करेगा कि मेरा जजमान किसी और पंडित से पूजा करा है जो पंडी जी पहले से ही किसी यजमान के यहां है उस पंडी जी को ये बात पचेगा नहीं कि मेरे यजमान को कोई और अपना ले तीन महिना के बाद जब छुट्टी में आया देखा कि मेरे यजमान तो किसी और पंडी दी से पूजा करवा रहे और हैं भी बिद्वान वेशबुसा से भी बाणी से भी बिद्वान लगते हैं और मैं ठहरा मुर्ख पंडित अब यजमान तो इसके उपर बरस गए हैं प्रसन्न हैं बिद्वान पंडित थे भई यजमान खुमाला माल कर दिये लेकिन मुर्खक लाठी बिचे कपार कहावत है ना मुर्खक लाठी बिचे कपार सो मुर्ख पंडित ने देखा कि इसको हटाना कैसे है तो यजमान के पास गए और बोले कि आप कितने मुर्खाद भी हैं अरे आपका पैसा भी जाता है और भगवती भी आपके घर से जा रही है यजमान ने कहा कि यह कैसे आप जब पंडिजी पाठ करते हैं तो वहां बैठिएगा और सुनिएगा पंडिजी क्या कहते जादेवी शर्ब भूतेशु मात्री रोपेन संस्तिता जो भगवती इसलिए तो तीन महिना से मेरा कोई नया काम नहीं हुआ है कोई लोटरी नहीं लगी है यह पंडित गलत पाठ करता है उसे बिद्वान पंडित को बीचे पाठ में हाथ जोड़ करके प्रणाम के बोले पंडिजी आपका काम पूरा हो गया जो दक्षिना हिसाब करी आप पंडिजी ने कहा कि यह कैसे अचानक इस शीठ को हो क्या गया तो पहले बाला जो पंडित था जो मुर्ख था उसको ज्यान ज्यादा नहीं था लेकिन सब्द का चातुर्य था पंडिजी कैसे यह जमान को प्रसंद करें यह बात उसको पता था तो आदेवी शर्व भूते इस फोले क्य तो यह कहता है कि आदेवी शर्व भूते में आप कहते हैं जादेव शर्व भूते झूंट का पता साथ कभी कभी भाई गयान भी वराहानी का रत को होता है स्रीम मनुसमर्दी में मनुजी महराज लिखते हैं कि धन वर्द्धा वल वर्द्धा कोई धन में बहुत स्रेष्ट होते हैं कोई बल में बहुत स्रेष्ट होते हैं कोई आयू में बहुत स्रेष्ट होते हैं लेकिन सबसे स्रेष्ट कौन है ते सरवे पे ज्यान वर्द्धास् जो ज्ञान में परिपक्क हैं जो ज्ञान में स्रिष्ट हैं जो ज्ञान की प्राकाष्ठा पर पहुचे हुए हैं वही सर्वस्रिष्ट हैं इसलिए विद्वान सर्वत्र पूज्यते राजा का पूजा अपने देश में ही होता है स्वदे से पूज्यते राजने विद्वान सरवत्र पूज्यति राजा का पूजा केवल अपने देश में होगा लेकिन विद्वान की पूजा सरवत्र होती है कि इसको इधर मत भी ज़िए कि अपते अगमना कचु संसार यदी संकल्प ठोस होगा मन में सच्ची स्रद्धा होगी विश्वास होगा अपने कर्म के उपर अपने इश्ट के उपर तो लक्स अवस्य प्राफ्त होगा नारद जी नहीं कहा कि जोत पकरें कुमारी तुम्हारी भावी उमेठ शकहीत्र पुरारी लोग कहते हैं कि भाड़े में जो लिखा है उसको कोई मिटा नहीं सकता लेकिन भाग्य का लिखा भी मिटता है कौन मिटा सकता है जो देवों के देव महादेव हैं भगवान शिव को यह special power है special सक्ती है जो तप करें कुमारी तुम्हारी भावियों में शक्र हित्र पुरारी वो लिए प्रमान क्या है म्रिकंडु नाम के रिशी के पुत्र हुए मारकंडेय उनकी आयू केवल पांच बर्श की थी लेकिन सिवजी की आराधना किये तो सिव ने उन्हें अमर कर दिया इस संसार में आठ लोग ऐसे हैं जो आज भी जिवित हैं कौन कौन अस्तथामा बलिर व्यासो राजा बली अस्तथामा द्रोनाचारी के पुत्र वेद व्यास भगवान जिनोंने पुरान की रचना की शास्तर का विभाग किया और वेद का विभाग किया अस्तुत्थामा बलिडव्यासो हनुमां सभिभीशना और हनुमान जी भी जिवित ही हैं बोलिएका प्रमान क्या है चारो जुग परताप तुम्हारा हनुमान जी है इसका यही प्रमान है चारो जुग परताप तुम्हारा चारो युग में हनुमान जी का प्रताप उनकी महिमा है तो अस्तुत्थामा बलिडव्यासो हनुमां चा विभीशना और विभीशन जी भी जिवित ही है कृपह परसुरामस्च कृपह माने कृपाचारिया कौरब के कुलगुरू कृपाचारिया परसुरामस्च और परुसरामजी सब्तैते चिरजीवन ये साथ चिरजीवी हैं अमरह लेकिन एक और है सब्तैतान अस्मरेण नित्यम मारकंडिया मथास्टकम मारकंडिया और ये सिवजी की कृपा से ही जरजीवी है तो नारद जी ने कहा जो तप कर रही कुमारी तुमारी भावियों में ते सकही त्रे पुरारी जो तप कर रही कुमारी तुमारी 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 जो तप कर रही कुमारी तुम हुआ हें हैं कि यदि आज कलकी हैसमान होते तो पंड़े जी को मार करते बगा देते पंड़ेजी ऐसे एशूब donation कहते हैं मेरी बेटी के भाग में ऐसा दुलाओ आज कल के पंडेजी को जनम कुंडली दिखाने जाए या हाथ दिखाने जाए तो दो-चार पत्थर लिखी देए उनका भले अपना बेटा गुरवक हो गया इससे कोई फर्क नहीं परता है रहे वैया यदि पत्थर पहनने से ही सब कुछ ठीक ठाक हो जाता तो पंडेजी पास चले जाए तो बोलेंगे यह अनुस्ठान करवालो सब ठीक हो जाए लेकिन नारद जी ऐसे पंडित हैं ऐसे संत हैं उन्होंने कहा कि नहीं आपकी बेटी को ही तपश्या करना होगा आज कल के पंडी जी कहते हैं फोन पर आप संकल्प कर लिजिए पाथ हम कर दें कमाल मतलब कोई मुंबई में है और ठेकेदार पंडित जो होते हैं यहां ठेका ले लिए फोन पर संकल्प करवा लिए अब भगवान जाने हो आम परते हैं कि मली परते और यदि ऐसा करने से ही सब कुछ हो जाता फोन पर ही सब कुछ हो जाता कान में एर फोन लगा करके और गीत सुनने से ही कोई गायत हो जाता लोग गुरुजे के पास क्यूं जाते किसी महात्मा के पास क्यूं जाते यह सब बिकल्प है जब कोई और साधन नहीं बचे कोई और रास्ता ना बचे तो अंत में ये विकल्प है लेकिन आज कल लोग विकल्प को ही संकल्प बना लिये हैं जो तप करें कुमारी तुम्हारी नारज जी ने कहा कि आपकी बेटी को तपश्या करना होगा और यदी सिब जी के साथ विवा हो गया तो दोशों गुन सम कह सब कोई दोश भी गुन में बदल जाएंगे पारवती जी के बारे में ऐसा सुन करके मैंना रोने लगी नारज जी तो चले गए लेकिन मैंना एकांत में जाकर के पती ही एकांत पाई का महना ना अथन मैं समझे मुनिबैन हिमाले के चरणों में जाकर के प्रनाम करती है महाराज माप करिएगा मैं महात्मा की बात को समझ नहीं पाई है वो आखिर कहना क्या चाहते थे आरवती मैया ने आ करके कहा कि मैया मैंने रात में सपना देखा है एक सुन्दर बटुक ब्राह्मन मुझे आ करके प्रेडित करते हैं तपश्या करने के लिए हिमाले ने कहा कि महात्मा का यही आदेश है नार जी का यही आदेश है तो इन्हें तपश्या करने के लिए भेज दो आरवती जी तपश्या करने चली जाती है जंगल में तपश्या कैसे करती हैं थोड़ा प्ठल ले लेती हैं थोड़ा जल ले लेती हैं कि सरीर में प्रमाद भी ना हो और सरीर कमजोर भी ना हो यदि जैदा भरपेट भोजन कर लेंगी तो नीन्द आएगी फिर भजन में मन नहीं लगेगा कहते हैं ना तीन बार भोजन भजन एक बार उसमें भी आते हैं जन्जट हजार तीन बार भोजन करिए और एक बार भजन करने वैठिए तो भजन जैसे करने वैठिए गाय से नीन्द आनि लगी तीन बार भोजन भजन एक बार उसमें भी आते हैं जन्जट हजार मन मेरा कहता है गंगा नहाओ गंगा नहाओ थोरा यमना नहाओ जाती जाती रस्ते में लग गया बुखार उसमें भी आते हैं जन्जट हजार मन मेरा कहता है मंदीर हो आओं मंदीर हो आओं थोरा दर्शन कर आओं जाती जाती मंदीर में लग गया के वारोश में भी आते हैं जन्जट हजार तो अनेक प्रकार के जन्जट हैं दुनिया में इन जन्जटों से यदी बचना है तो स्रद्धा का टिकट ले करके विश्वास की गारी में बैठ जाए विश्वास व फलदाय कह वरी सुंदर उपती है विश्वास व फलदाय कह यदी विश्वास होगा तो फल आपको अवश्य मिलेगा लेकर यदी विश्वास नहीं होगा तो मंदीर में रखी हुई मुर्ति केवल आपके लिए मुर्ति है उसमें भगवान दिखाई नहीं देंगे हम लोग भगवान का दर्शन करने जाते हैं इसका फल क्या है भगवान का दर्शन कम मिलता है जब जनम जनमांतर के पुन्य कर्म उधित होते हैं तब जाकर कि भगवान का दर्शन होता है और भगवान के दर्शन का क्या फल है मम दर्शन फल परम अनूपा जीव पाव निज सहज सरोपा जीव पावनिज सहाज सरूपा मम दर्शन फल परम अनुपा जीव पावनिज सहज सरूपा जीव पावनिज सहाज सरूपा मम दर्शन फल परम अनुपा जीव पावनिज सहर शरूपा भगवान कहते हैं आप मेरे दर्शन करने आते हैं आपके पुन्य का फले आज यदि आप सप्संग में आये हैं कथा सूने आये हैं तो जनमांतरे भवेत पुन्यम जब जनम जनमांतर के पुन्य कर्म उदई होते हैं तभी सप्संग करने का अबसर प्राप्त होता है क्योंकि तात स्वर्ग अपबर्ग शुख धरिये तुला एक अंग सुन्दर कांड चोथा दोहा तूलन ताही सकन मिली जो सुख लव सत्शंग